तो फिर चलिए लेक्चर चालू करता हूँ एक एक करके। सबसे पहले बात करेंगे हम लोग GeM. ये GeM पोर्टल है क्या? तो मैं सबसे पहला GeM पोर्टल को ओपन कर लेता हूँ। GeM dot G O V dot in इनका वेबसाइट है GeM dot G O V dot in. ये एक वेबसाइट है गवर्नमेंट सेक्टर के लिए, ओनली फॉर गवर्नमेंट सेक्टर। यदि आपको कोई भी चीज, प्रोडक्ट और सर्विसेज, प्रोडक्ट मतलब जैसे कि आपके कोई भी desktop, computer, laptop, mouse, bed set, कोई फर्नीचर आइटम, कोई भी आइटम जो डिपार्टमेंट को लगने वाला है, ऐसा कोई भी आइटम यदि आप सेल करना चाहते हो गवर्नमेंट बॉडी को, तो आप GeM के थ्रू से अपना सेल कर सकते हो। ये आपको फैसिलिटी प्रोवाइड करती है ये GeM पोर्टल। जैसे कि हम लोग को कुछ सामान खरीदना है ऑनलाइन, यदि मुझे कोई चीज सामान खरीदना है ऑनलाइन, हम क्या करते हैं, ई कॉमर्स वेबसाइट पे जाते हैं, जैसे कि like of Amazon, Flipkart and और भी बहुत सारे ऐसे वेबसाइट है, और हम अपना यहाँ पे प्रोडक्ट को सर्च कर लेते हैं। मुझे डेस्कटॉप कंप्यूटर चाहिए तो मैं डेस्कटॉप कंप्यूटर बोल के सर्च कर दिया, मुझे मिल गया नीचे लिस्ट में, तो मुझे ये डेस्कटॉप कंप्यूटर डिस्प्ले करना चालू कर दिया। अब मुझे जैसा स्पेसिफिकेशन चाहिए, जो कंपनी का प्रोडक्ट चाहिए, हम उसको पसंद करेंगे और इसको ऐड टू कार्ट कर सकते हैं। इस तरीके से हम परचेज कर लेते हैं। तो इसी तरीके से आपको भी यदि GeM के पोर्टल में कोई भी सामान बेचना है, यहाँ से आप खरीद नहीं सकते, सिर्फ सेल कर सकते हो। तो आपको यहाँ पे GeM के पोर्टल में कोई भी चीज सेल करना है तो आप यहाँ पे अपना एक Registration का एक बेसिक प्रोसेस है, वो आपको Registration करना है और आफ्टर Registration आप यहाँ पे कोई भी प्रोडक्ट सेल कर सकते हो। तो ये आपके लिए एक ओपन प्लेटफॉर्म है जो अपने आप बिजनेस को, यदि आज तक आप बिजनेस अपना प्राइवेट में ही, प्राइवेट कंपनी तक ही था लिमिट, तो आप अपने बिजनेस को एक्सपेंड कर सकते हो गवर्नमेंट सेक्टर में, जहाँ से आपके पास एक अच्छा प्लेटफॉर्म हो जाता था। पहला क्या होता था, गवर्नमेंट सेक्टर में काम करने के लिए हमें सोचना पड़ता था कि गवर्नमेंट सेक्टर का प्रोसीजर क्या है, क्या वो मुझे पेमेंट मिलेगा या नहीं, या फिर हम अपने आप को एंट्री कैसे करेंगे, एंट्री के लिए डॉक्यूमेंटेशन क्या लगेगा, वो सब डॉक्यूमेंट्स मेरे पास है कि नहीं, या वहाँ टाइम कितना देना पड़ेगा, उतना टाइम मेरे पास होगा नहीं होगा। ऐसे बहुत सारे सवाल आते हैं। यदि आज तक आपने गवर्नमेंट में सेल नहीं किया है तो आपके मन में ऐसे बहुत सारे सवाल आएँगे।
तो GeM आपके पास एक इजी डूइंग प्लेटफॉर्म है, जहाँ पे Registration करना इजी है और अपने प्रोडक्ट को लिस्टिंग करना भी बहुत इजी है, जिससे आप अपना सेक्टर जो है वो बढ़ा सकते हो। यहाँ पे सब पीएसयू कंपनीज, गवर्नमेंट सेक्टर, सभी स्टेट गवर्नमेंट हो या सेंट्रल गवर्नमेंट हो, सभी लोग यहाँ पे डिपार्टमेंट में है। और एक GeM का अच्छा फैसिलिटी क्या है कि आपको यदि आप लोग पहले कभी गवर्नमेंट सेक्टर में काम किए हो, जैसे कि और भी ऐसे बहुत सारे वेबसाइट है, जैसे कि महाराष्ट्र के लिए महाटेंडर्स है ना, और भी दूसरे स्टेट के लिए जैसे हम लोग यूपी की बात करते हैं, यूपी ई प्रोक्योरमेंट, सेंट्रल के लिए यदि हम मिलिट्री में काम करना चाहते हैं तो एमईएस, रेलवे में काम करना चाहते हैं तो आईआरईपीएस, ऐसे अलग अलग वेबसाइट है। तो आपको अभी जिस डिपार्टमेंट में काम करना है उस डिपार्टमेंट में अपना Registration करना पड़ता है। आफ्टर Registration ही आप काम कर सकते थे। तो ये आपको हर का डिटेल्स क्रेडेंशियल याद रखना है और हर का पूरा प्रॉपर चीजें मेंटेन करके रखना है और इतना सारे जगह पे Registration करना है, जो GeM आपको बहुत इजी बना देता है। GeM में बोलता है कि आप एक बार Registration करो और हर डिपार्टमेंट में आप टेंडर भर सकते हो या हर डिपार्टमेंट में अपना प्रोडक्ट या सर्विसेज सप्लाई कर सकते हो, और वो भी बहुत इजी तरीके से, लाइक अमेजन और फ्लिपकार्ट। अमेजन पे कैसा होता है, यदि आपको अमेजन पे कोई सामान खरीदना है तो क्या करते हो, डायरेक्ट खरीदते हो। मुझे पसंद आया, हमने ऐड टू कार्ट किया, डिटेल्स भरा, सबमिट कर दिया एड्रेस पे, हमारे एड्रेस पे वो चीज कुरियर आ गया। सेलर क्या किया, ये तो कोई प्रोडक्ट बेच रहा है ना, कोई तो सेलर बेच रहा है। अमेजन बीच में एक प्लेटफॉर्म की तरह काम किया बायर और सेलर को मिलाने का। जिस सेलर को ऑर्डर मिला, अमेजन ने उसको ऑर्डर प्लेस कर दिया और कहां डिलीवरी करना है ये उसको बता दिया। उसने डिलीवरी वहां से पिकअप किया और जहां डिलीवरी था वहां पे उसको पहुंचा दिया, एकदम सिंपल वे से, कोई तकलीफ नहीं किसी को। सेम तरीके से GeM ने भी अपना प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है गवर्नमेंट सेक्टर पे, जहां पे आपको कोई दिक्कत नहीं, ज्यादा तकलीफ नहीं। आपको एक बेसिक Registration करना है और आप फिर आप अपना प्रोडक्ट लिस्टिंग कीजिए। आपका प्रोडक्ट का रेट बेस्ट हुआ, आप अपने कंपटीशन को, कॉम्पिटिटर को बीट कर पाए, तो आपका ऑर्डर आपको मिलता रहेगा।
यदि आप बात करेंगे बाकी की तरह अमेज़न और फ्लिपकार्ट की तरह पेमेंट तो इतना फास्ट तो नहीं है, पर जनरली अभी तक जो रिकॉर्ड है GeM का, उसके अकॉर्डिंगली जो बात करेंगे तो GeM में 95 परसेंट ऑर्डर का payment within a 45 days हुआ है। 95 परसेंट ऑर्डर का पेमेंट विद इन 45 डेज़ में हुआ है, डिलीवरी के बाद। तो इतना यदि आप क्रेडिट संभाल सकते हो तो आप अपना प्रोडक्ट यहाँ पे GeM पे लिस्टिंग कर सकते हो और बहुत इजी तरीके से GeM पे अपना प्रोडक्ट बेच सकते हो। कुछ चीज़ें हैं, जैसे कि GeM से आप कुछ चीज़ खरीद नहीं सकते, सिर्फ़ बेच सकते हो। तो खरीद कौन सकता है? ओनली गवर्नमेंट बॉडी जो लोग गवर्नमेंट बॉडी के साथ जुड़े हुए हैं, चाहे वो पीएसयू कंपनी हो या कोई ट्रस्ट हो या कोई संस्था है, या सेंट्रल बॉडी या स्टेट बॉडी, ये लोग यहाँ से कुछ चीज़ें खरीद सकते हैं। हम सिर्फ़ बेच सकते हैं। बेचने के लिए यहाँ पे कोई प्राइवेट लिमिटेड लिमिटेड कंपनी ऐसा होने का भी ज़रूरत नहीं। आप सिंगल ओनर कंपनी हो, एज ए प्रोप्राइटर हो तो भी बेच सकते हो, इंडिविजुअल कंपनी है तो भी बेच सकते हो, पार्टनरशिप कंपनी है तो भी बेच सकते हो, एलएलपी है तो भी बेच सकते हो, प्राइवेट लिमिटेड लिमिटेड है तो बेच ही सकते हो। तो बेसिक क्या डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल है आपको Registration के लिए, सबसे पहला ये जानना ज़रूरी है। जब मुझे यदि Registration करना है तो मुझे क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा, तो आपको एक बेसिक बेसिक कुछ डॉक्यूमेंट्स है, जैसे कि मैं सबसे पहला मैंडेटरी डॉक्यूमेंट्स बता रहा हूँ जो आपको लगेगा ही लगेगा और जो आपके पास है। जो लोग भी यहाँ पे बिज़नेस कर रहे हैं, यदि आप एक बिज़नेस कर रहे हो तो आपके पास ये सभी डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल है, इंक्लूडिंग इंडिविजुअल पर्सन के पास भी मैक्सिमम ये सब डॉक्यूमेंट्स होता ही है। जैसे कि क्या, आधार कार्ड या PAN कार्ड, दोनों में से एक चीज किसके पास नहीं है आज के डेट में। यदि आधार से मोबाइल नंबर लिंक है तो आधार बेस्ड करो, PAN कार्ड यदि आधार से मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो पैन बेस्ड है। दोनों चीजें आपके पास अवेलेबल है। जब आप कोई बिज़नेस करते हो तो एक कंपनी का नाम सोचना पड़ता है, वो कंपनी का नाम क्या रखोगे? यदि सोचा नहीं है तो आज के डेट में सोच लो और बिज़नेस चालू करो। मेरा नाम आदित्य पंडित है तो मैं आदित्य इंटरप्राइजेस करके बिज़नेस चालू करना चाहता हूँ, या मैंने Bhagat TECHNO किया है तो Bhagat TECHNO से चालू कर दूँगा। जो एग्जिस्टिंग बिज़नेस है वही नाम हम यूज़ कर सकते हैं या नया बिज़नेस पे भी उतर सकते हैं। ये हो गया पहला। तो ये आई थिंक जो ऐसा कोई भी पर्सन नहीं है जिनके पास आधार या PAN कार्ड नहीं है, मोबाइल नंबर है, ईमेल आईडी भी होगा।
तो जब भी डॉक्यूमेंट्स में हम लोगों ने क्या क्या चीजें बताया, आधार बेस्ड या पेन, दोनों में से कोई एक हो गया। पैन कार्ड आप ये अपना खुद का भी यूज कर सकते हो, इंडिविजुअल, जरूरी नहीं उसके लिए कंपनी खोलना। मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, ये चार चीजें हो गई। कंपनी का नाम, एकदम बेसिक डिटेल्स, और आपने कब कंपनी चालू किया उसका एक डेट, और कुछ डिक्लेरेशन है, वो डिक्लेरेशन जो बेसिक आपको यस और नो में आंसर देना है, जैसे कि ई इनवॉइस डिक्लेरेशन, जिसका डिटेल्स हम आगे आपको समझाऊँगा भी, जो क्या होता है इनवॉइस डिक्लेरेशन। ये सब चीजें एकदम बेसिक डॉक्यूमेंट्स है, और एक थोड़ा सा अमाउंट आपको डिपॉजिट के तौर पे रखना पड़ता है यहाँ पे, जिसको हम लोग कॉजन मनी बोलते हैं। वो अमाउंट कितना है? वो मिनिमम फाइव थाउजेंड, पांच हजार आपको एक डिपॉजिट के तौर पे, ये डिपॉजिट है। जिस दिन अपना आपको लगा कि एक दो महीना काम करने के बाद मुझे अब GeM में इंटरेस्ट नहीं है, तो आप अकाउंट क्लोज करो, वो पैसा आपको रिफंड, रिफंडेबल अमाउंट। ऐसा भी नहीं कि आपके लिए कोई वहाँ पे चार्जेस लग रहा है, ये आपको एक फाइव थाउजेंड डिपॉजिट के तौर पे देना पड़ेगा। वो भी यदि आपकी कंपनी ओमेन के नाम पे रजिस्टर्ड है, मतलब ओमेनिया है, लेडीज के नाम से, फीमेल कैंडिडेट के नाम से, आप ओनर यदि फीमेल कैंडिडेट है, जिसको हम लोग ओमेनिया बोलते हैं, तो आपको कॉजन मनी भी नहीं भरना पड़ेगा, उनके लिए फ्री है, कोई आपको एक रुपया नहीं भरना पड़ेगा। या आपकी कंपनी का स्टार्टअप इंडिया में Registration है, तो भी आपको ये फीस नहीं भरना पड़ेगा। तो इस तरीके से हम अपना GeM पे अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं और काम चालू कर सकते हैं। ये हो गया मैंडेटरी डॉक्यूमेंट। अब मुझे बताओ इसमें से कौन ऐसा डॉक्यूमेंट्स है जिसके पास किसी के पास ना हो? ना मैंने आपको जीएसटी मांगा, ना आपका आईटीआर मांगा, ना एक्सपीरियंस मांगा, कुछ नहीं मांगा। इसकी कोई जरूरत नहीं है GeM पे काम करने के लिए। आप स्टार्ट इतने बेसिक डॉक्यूमेंट्स के साथ आप स्टार्ट कर सकते हो, अपना बिजनेस चला सकते हो, और एज ए गवर्नमेंट की तरह गवर्नमेंट बॉडी के साथ आप मिलके काम कर सकते हो। हाँ, कुछ पॉइंट है, ये हो गया प्रॉपर, कुछ पॉइंट है जो हम लोग आगे डिस्कशन करेंगे। पहले मैं थोड़ा GeM समझा दूँ प्रॉपर तरीके से, फिर हम लोग डिस्कशन करेंगे एग्जैक्ट GeM पे काम हो कैसा रहा। बहुत सारे लोग बोल हमें सोच रहे होंगे, जिस लोग GeM पे काम कर रहे हैं, कि सर जैसा बोल रहे हैं ऐसा होता ही नहीं है। मुझे भी पता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं कि ऐसा होता ही नहीं है, होता है पर कम होता है। तो एक्चुअल खर्चा ऐसे मैक्सिमम लोग कैसे काम कर रहे हैं वो हम लोग थोड़ा GeM को प्रॉपर समझेंगे, फिर आपका एक्चुअल प्रोसेस को भी समझेंगे, जो एक्चुअल में GeM ज्यादातर काम किस तरीके से कर रही है। ठीक है, तो ये है GeM पे स्टार्ट करने का तरीका। तो अभी हम लोगों ने GeM को थोड़ा समझा। क्या समझा कि GeM एक तो मल्टीपल प्लेटफॉर्म नहीं है, अलग-अलग प्लेटफॉर्म पे मुझे Registration करने की जरूरत नहीं है। ये एक पहला हमारे लिए बेनिफिट है। दूसरा बेनिफिट ये है कि हमें यहाँ पे Registration के लिए कोई ज्यादा डॉक्यूमेंट्स की जरूरत नहीं है, एक बेसिक डॉक्यूमेंट्स के साथ हम रजिस्टर, हम यहाँ पे उतर सकते हैं, ना कोई ज्यादा चार्जेस है, हम इजीली अपना बिजनेस को गवर्नमेंट सेक्टर के साथ ग्रो कर सकते हैं और ना कोई Registration लगता है। अभी यदि हम लोगों ने यहाँ पे टेंडर भरना चालू किया या महा टेंडर्स में टेंडर भरना चालू किया तो मैक्सिमम टेंडर में देखो कुछ ना कुछ लाइसेंस मांग लिया है, ये लाइसेंस लगेगा, वो लाइसेंस लगेगा, और वो है ही नहीं अपने पास, हम टेंडर से बाहर। ये चीजें GeM पे नहीं है। GeM हमको आपको क्या बताया मैंने, एक अमेजन की तरह भी काम करता है। आप अपना प्रोडक्ट लिस्टिंग कर दो, आपका रेट बेस्ट है तो आपको ऑर्डर मिलना चालू। तो एक अमेजन की तरह भी ये GeM पोर्टल काम करता है। सिर्फ आपको अपना प्रोडक्ट लिस्टिंग करना है और लिस्टिंग भी बहुत इजी तरीके से कर सकते हैं। तो हम लोग एक एक करके डिस्कशन करेंगे। थोड़ा कोर्स का सिलेबस बड़ा है तो आराम आराम से थोड़ा हम लोग बात करते रहेंगे। चलिए, तो मैं बाकी के पोर्टल बंद कर देता हूं। और एक अच्छा है GeM पे कि यहाँ पे प्रोडक्ट और सर्विसेज दोनों है। हम लोग अभी तक प्रोडक्ट के बारे में बात कर रहे थे, सर्विसेज में बात नहीं कर रहे। सर्विसेज जैसे कि एएमसी, कहीं का एनुअल मेंटेनेंस कॉन्ट्रैक्ट है, अभी कॉर्पोरेशन है, उसके दो पचास दो हजार तीन हजार कैमरा है। अभी उसको क्या चाहिए कि मुझे ये सब कैमरा को रिपेयर करने के लिए एएमसी चाहिए कि एक साल में जो भी खराब हो आप ठीक करके दोगे, तो उसको हम लोग एएमसी बोलते हैं। जब कैमरा नया लगता है तो नया तब वो प्रोडक्ट में जाएगा, पर जब वो सर्विसेज का काम होगा, मतलब या तो इंस्टॉलेशन बोलो, इंस्टॉलेशन भी सर्विसेज में आएगा, या फिर रिपेयरिंग एंड मेंटेनेंस तो भी वो सर्विसेज में जाएगा। मतलब आपने एक प्रोडक्ट देने के बाद भी GeM के साथ जुड़े रह सकते हो सर्विसेज के तौर पे, या मैन पावर सप्लाई कर सकते हो। आपके पास मैन पावर है तो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट को काफी मैन पावर लगता है, unskilled labour, washer, engineer, doctor, nurse, या फिर आप ग्राम पंचायत में काम किए होंगे, बहुत सारे ग्राम पंचायत वगैरह में, जिला परिषद में, कॉरपोरेशन में ऑपरेटर के तौर पे बहुत सारे लोग काम करते हैं, आपने सुना होगा, या बहुत सारे लोगों ने अप्लाई भी किया होगा।
तो आपके पास जैसे ऐसा मैं आदमी है तो आप उनको भी सप्लाई कर सकते हो और उनसे भी आप कमीशन ले सकते हो। तो ये भी एक अच्छा बेनिफिट है। इसके साथ छोड़ छोड़ के आपके पास व्हीकल वगैरह है, गाड़ी है, तो आप गाड़ी रेंट पे दे सकते हो। या कोई रिपेयरिंग, ऐसे बहुत सारे छोटे छोटे काम है जो डिपार्टमेंट को लगता है, वो सर्विसेज भी आप प्रोवाइड कर सकते हो। और उसके लिए भी आपको अलग अकाउंट बनाने की जरूरत नहीं है, जिससे आप प्रोडक्ट बेच रहे हो उसी अकाउंट से सर्विस भी दे सकते हो और उसके लिए भी कोई लाइसेंस नहीं लगता। ये एक सबसे अच्छी बात है। और एक, ना कोई डिपॉजिट ना कुछ, आप डायरेक्ट काम चालू कर सकते हो। तो आपको बहुत इजी वे से बिजनेस करने के लिए एक GeM का पोर्टल को बनाया गया है। ये GeM का पोर्टल कब आया? ये 2017 में आया। 2017 में ये फर्स्ट टाइम आया, तब हम लोग GeM 1.0 बोल के बोलते थे। और फिर बाद में ये GeM अपडेट होता गया। आज के डेट में GeM 4.0 पे हम लोग काम कर रहे हैं। उसके बाद हर दो महीने तीन महीने में GeM अपडेट होता रहता है, काफी रूल्स चेंज हो जाते हैं। आज हमने आपको जो बता रहे हैं अभी का करंट रूल बताऊंगा, पर जरूरी नहीं कि आज के सात दिन के बाद उसमें से कुछ रूल बदल ना जाए, बदल सकते हैं। तो बोलेंगे सर हमारे पास, हम आपके पास लेक्चर कर रहे हैं तो उसका कैसे पता चलेगा? उसके लिए हम दो तरीके से बताते हैं। एक तो मेरे YouTube चैनल है जहां पे मैं आपको रेगुलर उसके बारे में अपडेट करता रहता हूं, ये हो गया पहला चीज। आपको ग्रुप में भी अपडेट होगा, हमारे WhatsApp Group में लेक्चर के बाद ऐड कर देंगे, वहां पर भी आपको उसके बारे रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन मिलेगा। हमारे टीम के कॉन्टैक्ट डिटेल्स मिलेगा जहां से आप बाद में कॉन्टैक्ट कर सकते हो उनसे और आप उनका आपके डाउट्स या कोई ऐसे कोई भी चीज पूछ सकते हो। या हर दो महीने तीन महीने में अपने डाउट के क्लास होते रहते हैं, वो डाउट के क्लास अटेंड आप फ्री ऑफ कॉस्ट कर सकते हो। और जो भी हम लेक्चर पढ़ा रहे हैं इसके आपको रिकॉर्डेड वीडियो भी आपको हमारे Bhagat Techno ऐप पे मिल जाएगा। तो ये सब बेनिफिट मिलेगा। साथ में हम GeM के आपको सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड करेंगे, ताकि आगे आपको कभी इसके लिए कुछ बेनिफिट करना है तो आप बेनिफिट ले सकते हो। जैसे बायर के साथ मीटिंग, आपकी बायर पहचान में है और आप मीटिंग करना चाहते हो तो बायर आपको ट्रस्ट कैसे करेगा? तो आप बता सकते हो कि मैंने GeM के बारे में नॉलेज है और GeM के रिगार्डिंग हमने काम किया और ये सर्टिफिकेट मिला है। और हमारा इंस्टीट्यूट अभी तक मोर देन दस हजार से ज्यादा लोगों को ट्रेनिंग प्रोवाइड कर चुका है, इंक्लूडिंग बायर। जैसे कि BIS, bureau of Indian standard, आपको पता होगा एक बहुत बड़ी कंपनी है जो आपको लाइसेंस प्रोवाइड करती है कोई भी प्रोडक्ट में। यदि आप एज ए ओईएम बनना चाहते हो तो बीआईएस का लाइसेंस बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो मैंने बीआईएस को दिल्ली में लाइसेंस ट्रेनिंग हम लोगों ने प्रोवाइड किया है। सीआरपीएफ जो पुलिस फोर्स है और हम, मुझे लगता है इंडिया के टॉप में से आती है। BSF border security force, police department, जिला परिषद और ऐसे गवर्नमेंट के बहुत सारे संस्था, ओएनजीसी, एचपी पेट्रोलियम, या फिर मिलिट्री इंजीनियरिंग एमईएस या फिर गवर्नमेंट के बहुत सारे कॉलेजेस, संस्था, ट्रस्ट, ऐसे लोगों को हम लोगों ने ट्रेनिंग भी प्रोवाइड किया। प्राइवेट में तो है ही है। तो इसके बेसिस पे शायद ही है कोई बायर जो हमारे कंपनी को नहीं पहचानते। और हम इसी लाइन में 2013 से हैं तो काफ़ी पुराने। सबसे पहला ट्रेनिंग का काम भी हम लोगों ने ही चालू किया था और उसके बाद हम लोग GeM पे आए। GeM पे भी हम सबसे फ़र्स्ट आए हैं ट्रेनिंग पे। इसलिए काफ़ी बायर, मैक्सिमम बायर हमें नाम से ज़रूर जानते हैं, चाहे वो मेरे नाम से हो, पंडित सर बोलते हो, भगत सर बोलते हैं, या फिर कोई Bhagat TECHNO बोलते हैं, अलग अलग नाम से सिर्फ़ बोलते हैं। तो इसका बेनिफिट आपको बायर की तरफ़ से भी मिल सकता है। तो ये सब चीज़ें आपको आगे जाके मिलता रहेगा। चलिए, तो ये GeM के बारे में हम लोग बेसिक कॉन्सेप्ट समझ रहे थे। आगे आगे GeM को और थोड़ा समझते हैं। ये हो गया प्रोडक्ट एंड सर्विसेज। तो GeM पे है क्या नहीं? GeM पे नहीं है, वो है वर्क। वर्क मतलब construction work, civil work, mechanical work, painting work, ये सब वर्क है। मुझे कोई आंगनबाड़ी का बिल्डिंग बांधना है, वो आपको यहाँ नहीं मिलेगा GeM पे। वो कहाँ मिलेगा? तो वो आपको फिर से ई प्रोक्योरमेंट के वेबसाइट में ही मिलेगा। जो भी वेबसाइट है, राजस्थान है तो राजस्थान ई प्रोक्योरमेंट है ना, राजस्थान टेंडर, ये इनका वेबसाइट है राजस्थान ई प्रोक्योरमेंट का, यहाँ पे मिलेगा राजस्थान का। तो डिपेंड अपॉन वेबसाइट, तो वहाँ पे आपको यूपी का है तो यूपी का ले लो, एमपी का है तो एमपी का ले लो, छत्तीसगढ़ है तो छत्तीसगढ़ का ले लो, वेस्ट बंगाल है तो वेस्ट बंगाल का ले लो, महाराष्ट्र का है तो महाराष्ट्र का, एमईएस का अलग वेबसाइट है जैसे मैंने आपको दिखाया। तो वर्क यहाँ पे नहीं है, बाकी पूरा सब डिपार्टमेंट अप्रोक्सीमेटली है। और यदि कोई डिपार्टमेंट नहीं है और उस डिपार्टमेंट को Registration करना है तो भी आपको मैं आगे बताऊँगा, उस डिपार्टमेंट को आप GeM पे ला भी सकते हो। और अभी के नए रूल के अकॉर्डिंगली GeM पे प्रोडक्ट और सर्विसेज मैंडेटरी हो गया है। आप इसके टेंडर या इसके कोई प्रोडक्ट आप ई प्रोक्योरमेंट से नहीं खरीद सकते। और गवर्नमेंट बॉडी कोई भी चीज डायरेक्ट कैश में आज के डेट में कुछ भी नहीं खरीद सकता। यदि उसको खरीदना है तो ऑनलाइन ही खरीदना पड़ेगा और वो GeM के पोर्टल से ही खरीदना पड़ेगा। ओके, तो ये गवर्नमेंट्स के हैं। बोलिए, यहाँ तक में किसी को कुछ पूछना है, कोई डाउट्स है तो पूछ सकते हैं। तो इसके आगे हम लोग और थोड़ा GeM के बारे में फिर बताते रहे। अनम्यूट करके पूछ सकते हैं या हैंड रेज कर सकते हैं।
सर मेरा एक क्वेश्चन है।
हाँ बोलिए करण सर।
आ, जो ये PAN कार्ड का जो बता रहे थे, क्या कंटिन्यू मैं अपने पर्सनल PAN कार्ड से करता हूँ, कंपनी का कार्ड भी जरूरी है बाद में?
यदि आपकी कंपनी प्राइवेट लिमिटेड, लिमिटेड या पार्टनरशिप या एलएलपी या कोई ट्रस्ट वगैरह है तो आपको आपका personal PAN card plus company का PAN कार्ड दोनों लगेगा।
ओके, रिक्वायरमेंट है।
हाँ, और यदि आपकी कंपनी प्रोप्राइटरशिप है या इंडिविजुअल कंपनी है,
और अगर अपना पर्सनल से अभी जब मैं कंपनी का Registration करवाया, अपना पर्सनल PAN कार्ड है तो उसको चेंज करवाना पड़ेगा बाद में या चल सकता है?
नहीं नहीं नहीं, चेंज करवाना की जरूरत, मतलब आपने आपकी कंपनी कैसी है, प्रोप्राइटर है या मतलब प्रोप्राइटर छोड़ के दूसरा कर,
प्रोप्राइटर में।
प्रोप्राइटर में आप कंपनी का PAN कार्ड होता ही नहीं है ना सर, खुद का ही PAN कार्ड होता है, पर्सन का ही होता है।
ओके,
तो प्रोप्राइटरशिप कंपनी को आपको अलग से PAN कार्ड बनता ही नहीं, तो खुद का ही PAN कार्ड दोनों जगह यूज होगा।
thank you.
हेलो।
हाँ बोलिए रविंद्र सर।
जी सर, ये ऐसा था जो आपसे आप बता रहे थे कि प्रोप्राइटरशिप में हमारी वाइफ है, अ, तो उनकी फीस वो बता रहे हैं जिन्होंने मैं मैंने जिनसे GEM पोर्टल करवाया है वो ये बता रहे हैं कि फाइव थाउजेंड जमा होंगे, जबकि आप बता रहे हैं कि लेडीज के लिए छूट होती है।
हम्म हम्म हाँ, यदि कंपनी कोई फीमेल कैंडिडेट के नाम से है, प्रोप्राइटरशिप है, तो आपको वो फाइव थाउजेंड पे करने की जरूरत नहीं,
जी जी। जी। तो मैं तो जमा कर चुका हूँ सर ऑलरेडी।
तो आप उसको विड्रॉल कर सकते हैं। हम आगे के कल के लेक्चर में बताएँगे वो पैसा रिटर्न कैसे लेने का है,
ठीक है ठीक है, thank you.
तो आपको रिटर्न मिल जाएगा।
जी सर, बहुत अच्छा पढ़ा रहे हैं सर आप।
बिल्कुल टेंशन मत लो, सभी का हमारे पास सॉल्यूशन है।
ठीक है, thank you.
बोलिए, ठीक है, तो हम लोग आगे बढ़ सकते हैं, है ना। तो थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, है ना। जैसे कि मैंने बताया आज के क्लास में सिर्फ GeM के बारे में बताऊँगा, कोई नया लेक्चर या कुछ ऐसे हम आपको लाइव नहीं बताऊँ, सिर्फ GeM कैसा है उसमें ही थोड़ा थोड़ा करके बताते जाओ। GeM को समझना जरूरी है, समझेंगे तो क्लास हमारा आगे बहुत ही स्मूथली जाएगा और अपने को समझना बहुत ईजी होगा। तो पहले GeM को थोड़ा समझ लेते हैं, क्या बोलते हैं, कैटलॉग क्या है, टेंडर क्या है, है ना, बीड क्या बोलते हैं, ये थोड़े थोड़े चीजें समझ लेते हैं। कॉजन मनी क्या है, एमएसएमई क्या है, स्टार्टअप क्या है, मेक इन इंडिया क्या है, ऐसे बहुत सारे कुछ हमारे पास एक कंफ्यूजन का एक बड़ा है यहाँ पे। जो लोग नए हैं उनके लिए बहुत सारे वर्ड नए हैं, तो हम लोग थोड़े वर्ड के साथ यूज टू हो जाते हैं ताकि हमें आगे के लेक्चर में तकलीफ ना हो। और बाद में भी कल से लेक्चर छह बजे चालू होगा, तो छह से साढ़े छह जो आधा घंटा का टाइम है ये हमारा डाउट्स का होगा, तब आप तब भी पूछ सकते हो हमें।
चलिए तो आगे चलते हैं GeM पे। तो GeM के पार्ट में हम लोग यहाँ पे जो परचेज होता है जनरली यदि हम लोग जैसे कि ई प्रोक्योरमेंट के वेबसाइट पे बता रहे थे महाटेंडर्स, यहाँ पे क्या होता था, सिर्फ़ एक ही तरीके से खरीदारी करता था बायर। कैसा? वो है टेंडर। टेंडर मतलब टेंडर निकलता है, देखो ये सबको दिखेगा। जैसे एक टेंडर है कंस्ट्रक्शन का, या फिर हम लोग प्रोडक्ट का ही टेंडर ले लेते हैं। चलो कोई प्रोडक्ट का टेंडर ले लेते हैं ताकि कुछ खरीदने वाला हो जाए अपने पास काम, GeM की तरह समझ में आए। गुड्स, कोई गुड्स के टेंडर, पेइंग ब्लॉक है थोड़ा सा, हाँ सीमेंट, आरसीसी पाइप, ये तो समझ में आता है। आरसीसी पाइप शायद सब लोगों ने देखा है, पता है क्या आरसीसी पाइप? आरसीसी पाइप देखा है आप लोगों ने? कोई है जिसने नहीं देखा है? तो मैं पिक्चर थोड़ा दिखा देता हूं। इसको हम लोग आरसीसी पाइप बोलते हैं। ऐसा पिक्चर तो देखा ही होगा आप लोगों ने, ये आरसीसी पाइप। तो कोई डिपार्टमेंट को ऐसा आरसीसी पाइप चाहिए, कौन से डिपार्टमेंट है जानना है तो वो भी जान सकते हैं, है ना। आरडीडी, रूरल डेवलपमेंट, जिला परिषद बोलते हैं, है ना। जिला परिषद को क्या चाहिए? जालना डिस्ट्रिक्ट में आरसीसी पाइप चाहिए। कितने अमाउंट का? एक लाख बाईस हजार का चाहिए। अब देखो अमाउंट है बहुत छोटा, एक लाख बाईस हजार का चाहिए। अब उसके लिए टेंडर निकाला बायर ने, इससे बायर को भी तकलीफ और सेलर को भी। एक तारीख से ये टेंडर पब्लिश हो रहा है, कब तक? छह तारीख तक। मतलब इसको खरीदना एक तारीख पे तो टेंडर बनाओ, फिर छह दिन वेट करो, फिर तीन लोग आएँगे, तीन लोगों में से एक लोग जो सबसे कम रेट में भरेगा उसको टेंडर मिलेगा। ऐसा है प्रोसीजर। पर GeM पे कितना इजी बना दिया, GeM पे कितना इजी बना दिया। देखो हम लोग GeM पे अभी बात करते हैं। GeM पे ये तो है ही है, ये जो आपका टेंडर का पार्ट है ये तो है, ये भी है। इसके साथ साथ अमेजन जैसा परचेज करने का ऑप्शन है। अब GeM पे किसी को खरीदना है तो आरसीसी पाइप बायर डालेगा, जो सबसे कम रेट में दे रहा है उसके अकॉर्डिंगली उसको जो साइज चाहिए वो साइज का फिल्टर करेगा और वो खरीद लेगा। चलो मैं एक दूसरा कोई भी प्रोडक्ट ले लेता हूँ, है ना। देखो आरसीसी पाइप आ गया GeM पे भी। अब मुझे GeM पे मुझे कोई प्रोडक्ट पसंद आया, ये छह सौ रुपया वाला मुझे अच्छा लगा, तो ये छह सौ रुपया वाला खरीदेंगे। यहाँ पे बायर के लॉगिन करेंगे, ऐड टू कार्ट करेंगे, डायरेक्ट ऑर्डर इसको चला जाएगा, तुरंत का तुरंत ऑर्डर, अमेजन और फ्लिपकार्ट की तरह।
ना बायर को रुकना है, ना कुछ करना है। ऐसे जो परचेज होते हैं, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? डायरेक्ट परचेज। ऐसे परचेज को हम लोग क्या बोलेंगे? डायरेक्ट परचेज। याद रखो, ऑर्डर जो विदाउट टेंडर, विदाउट कुछ, कोई भी बायर को ऑर्डर को, मुझे जो प्रोडक्ट पसंद आया अमेज़न और फ्लिपकार्ट की तरह, हम उसको ऑर्डर दे सकते हैं। इसको बोलते हैं डायरेक्ट परचेज। गवर्नमेंट बॉडी, जब गवर्नमेंट बॉडी के साथ करोगे तो कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन के साथ काम करना। तो गवर्नमेंट ने इसका एक रूल बनाया है कि डायरेक्ट परचेज कोई भी अमाउंट तक नहीं कर सकते। उसके लिए अमाउंट का लिमिट क्या रखा गया? पच्चीस हजार। जो लोग GeM पे बिल्कुल नए हैं, कुछ भी नहीं पता, वो लोग ये पॉइंट नोट डाउन करो। डायरेक्ट परचेज का लिमिट है पच्चीस हजार एक ऑर्डर का, सिंगल कॉन्ट्रैक्ट का value not more than twenty five thousand, तो वो डायरेक्ट परचेज होगा। यदि कोई भी प्रोडक्ट का ऑर्डर का वैल्यू पच्चीस हजार से कम है तो बायर उसको डायरेक्ट खरीद सकता है, जैसे कि आप लोग अमेजन पे खरीदते हो या फ्लिपकार्ट जैसे वेबसाइट पे या कोई भी ई कॉमर्स वेबसाइट पे खरीदते हो। इसकी लिमिट रखी गई पच्चीस हजार। ये हो गया पहला। देखने को मिलता है प्रोडक्ट, आपको कोई स्पेसिफिकेशन चाहिए तो वो मिलता है। दूसरा और एक करने का तरीका बनाया गया, उसको बोलते हैं एल वन परचेज। GeM पे क्या बोलते हैं उसको? एल वन परचेज। ये भी एक डायरेक्ट परचेज का ही पार्ट है, ये भी एक डायरेक्ट परचेज का ही पार्ट है, बट हम इसको क्या बोलते हैं? एल वन। एल वन मतलब क्या? एल वन तो सुना होगा, जो लोग गवर्नमेंट बॉडी में काम करते हैं उनको पता होगा एल वन। एल वन मतलब जो लोएस्ट वन, जैसे कि हम आपको एक बिड में दिखाते हैं GeM पे, GeM के पोर्टल में ही देखो बिड में दिखाता हूँ, बिड, लिस्ट ऑफ बिड। जिनको पता नहीं है थोड़ा सा आप देख लो खाली, मैं आपको आगे इसके बारे में भी एक्सप्लेन करूंगा। ठीक, कोई भी टेंडर ले, एक डोरमेट है, बाथरूम है, बाथरूम डोरमेट है, बाथरूम मैट है, बाथरूम फट्टी है, है ना, ऐसे बुकलेट है, मग है, ऐसे बहुत सारे कुछ कुछ आइटम है। तो देखो इसको बोलते हैं टेक्निकल इवोल्यूशन। इस टेंडर में क्या होता है, दो पार्ट होता है, एक टेक्निकल और फिर बाद में फाइनेंस। फाइनेंस में आने के बाद यहाँ पे देखो एल वन है, एल टू है, एल थ्री है, एल फोर है, मतलब एल वन। एल वन मतलब जो सबसे कम रेट में भरा। सबसे कम रेट में किसने भरा? आठ हजार नौ सौ में। किसने भरा? अग्रवाल ट्रेडिंग कंपनी भरा ना, तो ये हो गया सबसे कम रेट वाला, तो ये हो गया एल वन। ऑर्डर किसको मिलेगा? एल वन को, जो सबसे कम रेट में भरेगा। सेम GeM पे भी एल वन होता है, पर ये टेंडर की तरह नहीं, ये डायरेक्ट परचेज। डायरेक्ट परचेज में एल वन होगा।
तो गवर्नमेंट बॉडी का एक नॉर्म्स है कि आपको यदि एल वन करना है तो कम से कम तीन पार्टी लगेगा। मतलब ये टेंडर में, यदि टेंडर की बात करेंगे, अब इसमें ये लोग पार्टिसिपेट ही नहीं करते थे तो डायरेक्ट इसको टेंडर या फिर इसको ऑर्डर नहीं मिलता था, क्योंकि आपके ऊपर भी दो लोगों का रेट होना चाहिए। ये गवर्नमेंट का एक रूल है। तो आप जो भी प्रोडक्ट को लोगे उसको कंपेयर करना पड़ता है। जैसे कि हम लोग इसको यहाँ पे बायर के आईडी में आपको कंपेयर दिखाता हूँ, ताकि आपको थोड़ा कंपेयर भी समझ में आ जाएगा। देखो ये यार से आ गया। अब देखो मैं लॉग इन हो गया हूँ बायर के आईडी से, यदि आपको दिख रहा है मेरा स्क्रीन तो, है ना। मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूँ कंसाइनी। अब मुझे कितने पाइप चाहिए? मुझे चाहिए दस पाइप। सर्च कर दिया बायर में, ये बायर है ना, बायर के आईडी में बता रहा हूँ। तो कंपेयर, अभी सबसे बेस्ट प्राइस कौन दे रहा है? साढ़े बारह हजार वाला, ये सबसे बेस्ट दे रहा है। पर मुझे ये साइज का नहीं चाहिए, मुझे कुछ अलग साइज चाहिए या अलग तरीके का चाहिए। सीमेंट में अपने को मान लो confirm I S four five five वाला चाहिए, हम इसको टिक करेंगे तो प्रोडक्ट ये बदल जाएगा, सोलह हजार का है। अब मुझे लग रहा है कि ये प्रोडक्ट बेस्ट है, तो ये करंट एल वन, तो इसको अभी आप डायरेक्ट ऑर्डर नहीं मतलब दे सकते हो, क्योंकि पच्चीस हजार के नीचे है तो डायरेक्ट भी दे सकते हो, पर पच्चीस हजार से ऊपर हो गया, जैसे कि हम लोग थोड़ा अमाउंट ही बढ़ा लेते हैं। चलो दस की जगह पे क्या करते हैं, हंड्रेड कर देते हैं। अब देखो जब अमाउंट पच्चीस हजार से ज्यादा हो और पांच लाख से कम हो तो हम डायरेक्ट ऑर्डर नहीं दे सकते। अब पच्चीस हजार से ज्यादा हो गया और पांच लाख से कम है तो ये भी डायरेक्ट परचेज ही होगा, पर विथ कंपेयर होगा। पच्चीस हजार में विदाउट कंपेयर होगा, हम किसी को भी डायरेक्ट ऑर्डर दे सकते हैं। अब मुझे कंपेयर करना पड़ेगा। कंपेयर करने का रूल क्या है? सेलर भी अलग और ब्रांड भी अलग। अब ये देखो कौन सा ब्रांड का है, स्वास्तिक सीमेंट, तो हम इसके साथ ये प्रोडक्ट को कंपेयर नहीं कर सकते। Can't be add compare for same seller और सेम ओईएम। तो मुझे अलग ब्रांड के साथ कंपेयर करना पड़ेगा बायर को। ये देखो अनब्रांडेड है, एनए मतलब अनब्रांडेड बोल, इसको कंपेयर करेंगे तो देखो कंपेयर ले लिया, पर और एक ब्रांड चाहिए, ये वाला एक है भवानी सीमेंट, इसको ले सकते हैं। अब ये ले लेगा, हो गया तीन तो ये कंपेयर। अब आप ऐसे करके ऑर्डर पाँच लाख तक भी ऑर्डर आपको मिल सकता है विथ कंपेयर। इसकी ऑर्डर की लिमिट कितनी है? फाइव लाख। इसका भी एक कंपैरिजन स्टेटमेंट भी जनरेट होता है बायर के पास, देखो वो भी दिखाता हूँ। डायरेक्ट परचेज, क्योंकि ये डायरेक्ट परचेज है। अब देखो ये कंपैरिजन शीट, तो तीनों का रेट क्या क्या आएगा ये आपको इस तरीके से दिखा देगा, ऐसा, जिसको हम लोग बोलते हैं कंपैरिजन शीट, है ना। तो ये हो गया डायरेक्ट ऑर्डर ही है बट विथ कंपैरिजन। जब विथ कंपेयर होगा तो इसकी लिमिट हो जाएगी five lakh. Without compare direct purchase की लिमिट कितनी होगी? पच्चीस हजार। ये दो चीजें याद रखो। सबसे ज्यादा ऑर्डर GeM पे इसी तरीके से निकलता है एल वन से। यदि GeM पे हम समझते हैं एक महीने में एक लाख ऑर्डर निकल रहा है, एग्जाम्पल एक लाख से ज्यादा ही निकल जाता है, फिर भी मैं आप लोगों को समझाता हूं कि GeM पे एक महीने में एक लाख ऑर्डर निकलता है। एक लाख में से नब्बे हजार ऑर्डर सिर्फ डायरेक्ट परचेज और एल वन से ही निकल रहा है। तो समझ लो आपके लिए डायरेक्ट परचेज और एल वन में रहना कितना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये है परचेज करने का तरीका, पहला डायरेक्ट और फिर एल वन, ये हो गया दो तरीका। दिगंबर सर का कुछ क्वेरी है, एक्सप्लेन। दिगंबर सर आपका शायद इंटरनेट चेक करो, क्योंकि आपके यहाँ पे इंटरनेट का प्रॉब्लम होगा तो ये आएगा। तो प्लीज आप, मेरा रिक्वेस्ट है कि आप एक बार इंटरनेट आपका प्रॉपर चेक करो। आपकी स्पीड थोड़ी है, इतनी भी अच्छी की जरूरत नहीं है जूम पे, इसलिए हम लोग करते हैं कि बहुत अच्छी स्पीड की जरूरत नहीं होती, थोड़ा सा स्पीड अच्छा हुआ तो आपको प्रॉपर आएगा। और मेरे यहाँ पे थोड़ा भी नेटवर्क का प्रॉब्लम आया तो सबको प्रॉब्लम आएगा, इंक्लूडिंग मेरी वॉइस भी क्लियर नहीं जाएगी। समझ में आया? दो तरीके का परचेज, इसमें किसी को कोई डाउट है तो बताओ, डायरेक्ट परचेज और एल वन, क्योंकि एक आपका बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है और इसको समझना बहुत जरूरी है। आगे ऑर्डर आपको सबसे ज्यादा इसी में मिलेगा, याद रखो। बोलिए।
कंपैरिजन स्टेटमेंट ओके कोई भी ले लेते हैं।
सर सर मेरा एक डाउट था।
हाँ बोलिए। हाँ बोलिए ना मैडम।
सर ये जो अ, ज- जितना भी आपने एक्सप्लेन किया तो अभी आपने कहा था कि अ, मतलब हम उससे खरीद नहीं सकते मतलब एज अ सेलर अगर हम बेच रहे हैं तो।
हाँ बराबर।
तो ये आप एक हाँ।
नहीं नहीं। आप आप बेच रहे हो नहीं, आप कोई भी चीज एज ए नॉर्मल आप कोई भी चीज आप यहाँ से खरीद ही नहीं सकते, सिर्फ आप बेच सकते हो।
हाँ तो जो भी आपने एग्जांपल दिया वो आपने buyer view point of view से दिया ना?
हाँ मैं बायर के, देखो मैडम हम इसलिए बायर को समझा रहे हैं कि बायर को आप समझोगे तो सेलर में समझने में इजी हो जाएगा कैसे खरीदता है, तो आप उस तरीके से अपना प्रोडक्ट बेचोगे और ऐसा लिस्टिंग करोगे ना, इसीलिए मैं बायर समझा रहा हूँ।
अच्छा।
समझ में आया क्या मैडम?
एकदम समझ में आ गया अभी।
किसी को चाहिए था कंपेरिजन, देखो आज वैसे सेम ब्रांड का कंपेयर नहीं हो रहा है, देखो ये भी अनब्रांडेड है तो ये नहीं हो रहा है कंपेयर, इसको आप टिक नहीं कर सकते, देखो नहीं ले रहा है, है ना, कोई भी अनब्रांडेड फिर से नहीं होगा। ये ले लिया देखो अलग, और ये भी नहीं लेगा क्योंकि ये सब अनब्रांडेड है, ये भी नहीं लेगा, अलग पेज में देखो गैलेक्सी ये ले लेगा, अलग ब्रांड है, देखो ले लिया तीन, स्टार्ट कंपेरिजन हो गया, कंपेरिजन ऐड टू कार्ट करो, ऑर्डर प्लेस हो जाएगा। चलो बोलो, और किसी को सर कुछ पूछना है?
अ, सर ये रेट से ही कंपैरिजन होता है या और भी फिल्टर्स जो होते हैं उससे?
ओनली मैडम रेट्स,
अच्छा।
यहाँ पे कोई एक्सपीरियंस डायरेक्ट परचेज में एक्सपीरियंस नहीं चलता, रेटिंग नहीं चलती है ना, ना रेटिंग चलेगा ना लोकेशन चलेगा।
हाँ जी।
हाँ सर्विसेज में लोकेशन चलता है, प्रोडक्ट में लोकेशन नहीं चलता।
ठीक है।
ओनली यहाँ पे रेट आपका बेस्ट होना चाहिए, जिसका रेट बेस्ट ऑर्डर उसको जाएगा। हाँ वो
तो सर हम फिर अगर बायर के उससे देखा जाए तो अगर हमारे को कोई चीज चाहिए तो हम अगर रेट हाई डालें और एल वन कैटेगरी में अगर हमने ऑलरेडी उसको सिलेक्ट करा हुआ है तो एल वन में सबसे अ, कम वाले रेट पे ही जाएगा, मतलब फिर तो डायरेक्ट परचेज ही हो गया ना उसको।
हम्म हाँ डायरेक्ट परचेज होगा ना।
ठीक है।
एक सर का क्वेरी है, can you explain about brand and unbranded. Shekhar sir का एक क्वेरी है। देखो सर ब्रांड क्या होता है, GeM के ऊपर से हम लोग लेते हैं एग्जाम्पल पे, GeM पे कैसे बोलते हैं, कोई भी ब्रांड जो GeM पे रजिस्टर्ड है उसको ब्रांड बोलेंगे, कोई ब्रांड, कोई भी ब्रांड जो GeM पे रजिस्टर्ड नहीं है उसको अनब्रांडेड बोलेंगे। जैसे कि एग्जाम्पल पे हम लोग समझ लेते हैं, यहाँ पे ब्रांड को आप नाम से मत जानो, जो भी कंपनी, मान लो भगत कंपनी, भगत कंपनी मान लो हम लोग एक फुटवेयर की हमारी एक फैक्ट्री है, बहुत छोटा घर में ही बनाते हैं, पर मेरा भगत फुटवेयर GeM पे रजिस्टर्ड है, तो GeM के लिए मैं क्या हो गया, ब्रांड हो गया। भला बहुत छोटा बिजनेस है मेरा, साल का दस लाख का भी टर्नओवर नहीं है, तो भी मैं ब्रांड हो गया GeM के लिए, क्योंकि मेरा कंपनी, मेरा जो ब्रांड है वो GeM पे रजिस्टर्ड है। पर यही बड़ी कंपनीज ले लेते हैं, एडिडास, पूमा। यदि वो एडिडास कंपनी GeM पे रजिस्टर्ड नहीं है एज ए ब्रांड, तो GeM के लिए वो अनब्रांडेड हो जाएगा। समझ में आ गया? L two L three not available, only one product one supplier, how buy कर, नहीं खरीद सकता। गवर्नमेंट के कुछ नॉर्म्स है, मैं पहले भी बताया सर, गवर्नमेंट के नॉर्म्स को आपको फॉलो करना पड़ेगा। एल टू एल थ्री होना ही चाहिए तो ही होगा परचेज, नहीं है तो परचेज नहीं कर सकता।
सर मेरा एक और डाउट था कि जैसे हमने अपने प्रोडक्ट का कोई रेट डाला तो फिर हमने कंपेयर किया तो क्या हम उस प्रोडक्ट का फिर से उसका रेट चेंज कर सकते हैं?
हाँ बोलिए ना मैडम। हम्म मैडम आप इंक्रीज नहीं कर सकते, पर डिक्रीज कितनी बार भी कर सकते हो।
अच्छा अच्छा ओके।
इंक्रीज के भी कुछ नॉर्म्स हैं, उसके अकॉर्डिंगली इंक्रीज भी होता है, ऐसा नहीं इंक्रीज नहीं होता, पर बहुत जगह पे इंक्रीज करने से रोक दिया जाता है, पर डिक्रीज करने से आपको कभी नहीं रोका जाएगा।
ओके सर।
ठीक है, हाँ वो अलग बात है। ये मैं गारंटी बोलता हूँ, लेक्चर खत्म होने के बाद आप कौन सा प्रोडक्ट क्या बेच रहा है GeM पे, इसके ऊपर मत जाओ। आपको जिस रेट में ऑर्डर चाहिए उस रेट में आपको ऑर्डर मिलेगा, ये मेरा गारंटी। अब जैसे हम लोग पकड़ लेते हैं कोई भी आरसीसी पाइप ही देख रहे हैं, वो कैसे करना है वो आपको धीरे धीरे समझ में आएगा। बहुत सारे लोग हमसे वही मतलब क्लास में मैक्सिमम लोग पूछते हैं, तो मैं उन लोगों को बता देता हूँ जो लोग GeM पे थोड़ा एक्सपर्ट है, थोड़ा काम करके आए, तो आप उनको प्लीज आप थोड़ा सा आपको साइलेंट रहने की जरूरत पड़ेगी। अभी जैसे एक पाइप की कीमत यहाँ पे कितनी है, उन्नीस हजार नौ सौ। आपको लग रहा है कि मुझे साढ़े उन्नीस हजार में मुझे मेरा प्रोडक्ट, ये वाला प्रोडक्ट एल वन होना चाहिए, तो साढ़े उन्नीस हजार में आपका प्रोडक्ट एल वन हो जाएगा। भले यदि ये वाला, यही वाला पाइप कोई अभी एक सौ सतहत्तर में क्यों ना बेच रहा हो, जैसे एडमिनिस्ट्रेटिव एक क्वांटिटी के लिए ले लेते हैं, Maharashtra quantity one and search. अभी एक पाइप को साढ़े बारह सौ में दे रहा है और हाईएस्ट प्राइस कितना है इसका, अठारह हजार। तो आप अठारह हजार में भी आपका प्रोडक्ट एल वन आएगा और आपको ऑर्डर मिलेगा। ये अलग बात है, वो आगे आगे आपको समझ में आएगा। उसके लिए अभी से मत बोलो मुझे, क्योंकि आप GeM को जब तक समझोगे नहीं तब तक वो चीजें समझ में नहीं आएगा। जब आपको GeM समझ में आ जाएगा तो ये सब चीजें भी समझ में आएगा, GeM में ऑर्डर, अपना ऑर्डर अपने को खुद को कैसा लेना है।
थोड़ा टाइम लगेगा, पर ज़रूर आप सीखोगे, ये गारंटी। बोलिए, क्लियर है? किसी को और कुछ पूछना है इसके रिगार्डिंग एल वन और डायरेक्ट परचेज में तो हम लोग आगे बढ़ेंगे आगे के रूल्स में। क्लियर है? चलिए, तो आगे और किस तरीके से खरीदारी होगा फिर यहाँ पे? और एक तरीका है जिसको हम लोग बोलते हैं बीड टेंडर। क्या बोलते हैं इसको? बीड टेंडर। टेंडर के थ्रू से खरीद सकता है। मैं लॉग आउट हो जाता हूँ, है ना, ताकि अपने को ऑफलाइन विदाउट लॉगिन समझ में आ जाए। टेंडर, टेंडर, टेंडर तो आपने देखा। पहला टेंडर में क्या होगा? टेंडर निकलेगा। जैसे एलईडी स्ट्रीट लाइट का टेंडर निकला है, 60 वाट का, 90 वाट का, 120 वाट का। अब ये टेंडर निकला है, कब निकला है? 21 तारीख को। ये कब तक है? एक पांच तक। सबको दिख रहा है, हमें भी दिख रहा है। आठ बजे तक दिखेगा, आज सात बज रहा है और आधा घंटा ये टेंडर दिखेगा। जिसको भरना है भरो, आप भी भर सकते हैं, मैं भी भर सकता हूं, आप सब लोग भर सकते हैं। बट अब इसमें प्रॉब्लम क्या है, इसमें आपको डॉक्यूमेंट्स वगैरह लगेगा। डायरेक्ट परचेज में जैसे मैं बोल रहा था, ना कोई एक्सपीरियंस की जरूरत है, ना टर्नओवर की जरूरत है, ना अदर कोई डॉक्यूमेंट्स। पर टेंडर में ऐसा नहीं, टेंडर में आपको डॉक्यूमेंट्स मांगा जाएगा या भी बायर मांगेगा। अब ये यदि डॉक्यूमेंट्स है तो आप ये टेंडर भर सकते हो, डॉक्यूमेंट्स नहीं है तो टेंडर नहीं भर सकते। जैसे इस टेंडर में डॉक्यूमेंट्स क्या है, तो आपके पास एक साल का एलईडी बेचा हुआ एक्सपीरियंस होना चाहिए, आपके पास 50 लाख का टर्नओवर होना चाहिए, जिस कंपनी का प्रोडक्ट दे रहे हो उनका भी 50 लाख का टर्नओवर होना चाहिए। ऐसे अलग अलग डॉक्यूमेंट्स मांगा है। यदि ये सब डॉक्यूमेंट्स आपके पास है तो आप ये टेंडर भर सकते हो। जो डायरेक्ट परचेज में कुछ भी जरूरत नहीं था, पर डायरेक्ट परचेज में यह भी नहीं पता चलता कि कोई टेंडर आया है या कुछ, कौन सा डिपार्टमेंट खरीदने वाला क्या है। यहां पे यह पता चलता है कि ये डिपार्टमेंट को ये चीजें की जरूरत है, क्या मैं दे सकता हूं, तो मैं ये टेंडर भर सकता हूं। तो कुछ बेनिफिट टेंडर में है, कुछ बेनिफिट डायरेक्ट परचेज में, कुछ लॉस पॉइंट टेंडर में है, कुछ लॉस पॉइंट डायरेक्ट परचेज में है, है ना। एक तो डायरेक्ट परचेज में दिखता नहीं है, मतलब बायर को क्या चाहिए किसी को पता नहीं चलता। जैसे कि अमेजन पे आप क्या खरीदोगे किसी को नहीं पता, आपकी रिक्वायरमेंट आया आपने खरीद लिया। ऐसे बायर यहां से रिक्वायरमेंट आया वो डायरेक्ट खरीद लेगा।
पर आपको यहाँ पे रिक्वायरमेंट है तो आपने ऑनलाइन पब्लिश किया है कि मुझे ये चीज़ चाहिए, जिसको देना है बाबा मुझे दे दो, ठीक है। तो इसको बोलते हैं टेंडर। फिर टेंडर में कुछ नॉर्म्स होंगे, वो नॉर्म्स को फॉलो करना पड़ेगा, उसके रिगार्डिंग डॉक्यूमेंट सबमिट करना पड़ेगा। फिर एक टाइम होगा, टेंडर खुलेगा और उस टाइम पे जो सबसे कम रेट में टेंडर भरेगा उसको वो मिल जाएगा। उसको ही हम लोग L one, L two, L three वगैरह बोलते हैं। जैसे कि हम लोगों ने ये टेंडर खुला था, जो टेंडर खत्म हो गया है वो टेंडर का हम लोग देख सकते हैं। जैसे टेक्निकल, इसमें तीन लोग आए थे, तीन लोग लोगों का डॉक्यूमेंट सबका ओके है तो क्वालिफाई। फिर इसका फाइनेंस खुलेगा, फिर L one, L two, L three tender किसको मिलेगा? जो एल वन होगा उसको। समझ में आया टेंडर? टेंडर में किसी को डाउट्स है तो बताओ। चलिए, तो हम लोगों ने अभी तक समझ लिया टेंडर के बारे में। तो ये परचेज करने का अलग-अलग तरीका है। पहला परचेज कैसा था? डायरेक्ट। डायरेक्ट में दो पार्ट, एक विद कंपेयर, एक विदाउट कंपेयर, ये हम लोगों ने देख लिया। और फिर आते हैं टेंडर। टेंडर का कोई लिमिट नहीं। डायरेक्ट परचेज में लिमिट था, एक का पच्चीस हजार, विद कंपेयर पांच लाख। टेंडर में कोई लिमिट, एक दस रुपया का भी टेंडर निकल सकता है और दस हजार करोड़ का भी टेंडर निकल सकता है। यहाँ पे कोई लिमिट नहीं है टेंडर को, ठीक है। तो ये परचेज करने का अलग-अलग तरीका है। तो जनरली बायर तीन तरीके से अपना चीजें खरीद सकता है, direct purchase, L one purchase और टेंडर। बीड, फिर बीड में भी अलग-अलग चीजें हैं, जैसे कि product bid, service bid, custom bid, bunch product, bunch services, उसके बाद कस्टम प्रोडक्ट, कस्टम सर्विसेज, और एक बीओक्यू बीड भी था जो अभी स्टेट गवर्नमेंट के लिए बंद कर दिया गया, सो ओनली सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए चालू है। तो इतने अलग-अलग टाइप के टेंडर भी है जो हम लोग आगे आगे एक्सप्लेन करेंगे, मतलब आज के लेक्चर में नहीं, जब हम लोग टेंडर पढ़ेंगे तब मैं इसके बारे में डिटेल्स में फिर एक्सप्लेन करते जाऊंगा। इस टेंडर का क्या मतलब है, ये टेंडर पहचानोगे कैसे, ये टेंडर भरोगे कैसे, क्योंकि हर टेंडर को भरने का तरीका अलग है, हर टेंडर को समझने का तरीका अलग है।
तब हम लोग उसके बारे में आगे आगे डिस्कशन करेंगे। फ़िलहाल हम लोग सिर्फ़ एकदम शॉर्ट समरी में जाएँगे GeM को पूरी तरीके से। क्लियर है? यहाँ तक में कोई डाउट्स है किसी को? Real me R M X sir please मेरे से रिक्वेस्ट है आपसे कि सर आप लोग ऐसे नाम से ज्वाइन मत करो। यदि आप ऐसे नाम से ज्वाइन करेंगे तो मुझे रिमूव करना पड़ेगा आपको, और मैंने रिमूव किया तो आप दोबारा उस डिवाइस से कनेक्ट नहीं हो पाओगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है, मैं आज रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, कल से मैं डायरेक्ट रिमूव कर दूँगा विदाउट एनी परमिशन, मैं आपको वार्निंग तक नहीं दूँगा। तो आज आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, यदि आपको नाम चेंज करना नहीं पता तो हमारे टीम है अवेलेबल आपके हेल्प के लिए। आप हमारे टीम को कांटेक्ट करो, नाम चेंज करने का तरीका बताओ, वो आपको एनी डेस्क से भी हेल्प करेंगे। तो प्लीज रिक्वेस्ट है, रीनेम कर लीजिए, ठीक है। मैं आपको अनम्यूट के लिए भी रिक्वेस्ट दे रहा हूँ, मुझे और पाँच मिनट का टाइम दो। पाँच मिनट में यदि आपने फिर से यही नाम से कंटिन्यू किया, Realme R M X three six one two यदि मैं बात कर रहा हूँ, मैंने आपको अनम्यूट के लिए भी रिक्वेस्ट किया हूँ, आगे फिर आपको मैं डायरेक्ट रिमूव कर दूँगा। Some product price are low that are not possible at that price below manufacturing. Digambar sir, ये GeM पे है ही चालू, आप बाकी के रेट के ऊपर मत जाओ। आपको क्या करना, कौन क्या रेट में प्रोडक्ट बेच रहा है बताओ। दिगंबर सर हमारे बहुत पुराने स्टूडेंट हैं, मुझे लगता है शायद फर्स्ट या सेकंड लेक्चर के होंगे, 2017 में ट्रेनिंग किया
यस सर फर्स्ट लेक्चर आपका GeM का अटेंड किया।
GeM का फर्स्ट लेक्चर क्या 2017 में, देखो 2000 तब सर ने अटेंड किया था और आज फिर से अटेंड कर रहे हैं इतने दिन के बाद। तब GeM बहुत छोटा था, चार घंटे में लेक्चर खत्म होता था, आज सात दिन भी कम पड़ जाता है। देखो लो टू हाई, अभी हाइमस फिर भी अभी नहीं दिख रहा है, नहीं तो आपको वो भी दिखाता था। ये हाइमस एक रुपया में बेच रहा है लोग, आज तो निकल गया है फिर भी वो, अभी फिर भी छह हजार है, नहीं तो एक रुपया में मिलता था, एक रुपया में। अब इसका मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट क्या छह हजार रुपया में मिलेगा? नहीं मिलेगा। इसका ये पोल जो है इसकी कीमत छह हजार आएगी, साथ में कंस्ट्रक्शन है इंक्लूड रहता है, सिविल वर्क। तो ऐसा लोग जानबूझ के, मतलब जानबूझ के नहीं, कुछ है इसके पीछे का रीजन करते हैं जो आपको आगे समझ में आएगा। और मैं ये भी बोलता हूँ, आगे भी आप भी वही करोगे जो ये लोग कर रहा है।
आप भी करोगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं कि आप नहीं करोगे। तो इसके ऊपर छोड़ दो, कौन क्या रेट में बेच रहा है मुझे उससे कोई मतलब नहीं है। कोई एक रुपया फ्री में दे रहा है, देने दो ना। आपको क्या टारगेट है, आपको आपके रेट से ऑर्डर मिल रहा है कि नहीं, ये जरा जरूरी है, या कौन किस रेट से बेच रहा है वो ज्यादा जरूरी है। दिगंबर सर, यदि आप सुन पा रहे हैं तो। दिगंबर सर
यस सर सुन पा रहा हूँ।
बोलिए, अभी आपको क्या ज्यादा जरूरी है? आपको आपके रेट से ऑर्डर मिलना जरूरी है या कौन क्या रेट से बेच रहा है वो देखना ज्यादा जरूरी है?
मतलब मैं सर समझ नहीं पा रहा आपका क्वेश्चन। नहीं सर, ऑर्डर मिलना जरूरी।
ऑर्डर मिलना जरूरी है तो बस छोड़ दीजिए, आप अपने पीछे भागिए, दूसरे का टेंशन क्यों झेल रहे हो?
यस
आप अपना काम निकालने के तरीका देखिए, है ना। वो शायद मुझे ऐसा मुझे लगता है कि ये ज्यादा आपके लिए कंफर्ट है।
यस। नहीं नहीं सर, बराबर है आप।
फिर भी आपको चाहे इस प्रोडक्ट को निकालने का तरीका तो वो भी मैं आपको बताऊँगा, ऐसा नहीं कि वो नहीं बताऊँगा।
हाँ।
चलो तो आगे आगे आपको ये सभी चीजें समझ में आएगी। एनीवे, चलो तो हम लोग समय आगे चलते हैं। अब ये जब हम लोग कोई भी चीज यहाँ पे बनाते हैं, अब ये जो आपको एलईडी लाइट हाइमस का ये जो लाइटिंग दिख रहा है, इसको क्या बोलते हैं GeM पे? इसको GeM पे बोलते हैं कैटलॉग। इसको GeM पे हम लोग क्या बोलेंगे? कैटलॉग। ये है GeM पे कैटलॉग, है ना। जब ये प्रोडक्ट को खोलते हैं तो इस प्रोडक्ट के बारे में सब इंफॉर्मेशन मिलता है अपने को। ये प्रोडक्ट क्या है, कौन से ब्रांड का है, इसका नाम क्या है, ये 20 मीटर हाइमस लाइटिंग टावर है, है ना, एलईडी फ्लोड लाइटिंग। आपने देखा होगा बहुत सारे जगह पे ये लाइटिंग लॉन्ग डिस्टेंस में, मतलब बड़े एरिया में लाइटिंग करने के लिए काम आता है। बड़ा फ्लोड लाइट बोलते हैं इसको, फ्लोड लाइट। छह हजार रुपया इसका कीमत है। कोई इसको बेच रहा है जिसकी कीमत रखा है उसने सिक्स थाउजेंड की, मैं सिक्स थाउजेंड में दे दूँगा। कौन से ब्रांड का ये? एनवी टेक का ब्रांड का ये प्रोडक्ट दे रहा है। नहीं, इसका ये मॉडल नंबर डाला है, ब्रांडेड में एनए डाला है, मतलब ये जो ब्रांड दे रहा है वो GeM पे रजिस्टर्ड नहीं है। एन ए मतलब अनब्रांडेड, मतलब बिल्कुल ऐसा नहीं है कि अनब्रांडेड ही है। जो भी ब्रांड वो बेच रहा है वो ब्रांड GeM पे रजिस्टर्ड नहीं है, इसलिए वो क्या हो गया, अनब्रांडेड। एनवी टेक ये प्रोडक्ट का मॉडल नंबर है, ये एनवी टेक बोल के जो इस प्रोडक्ट का मॉडल नंबर है। ये प्राइस है एक पीस का, ये एक लाख बीस हज़ार रुपया इसका एमआरपी है। एमआरपी कितना है? One lakh twenty thousand. GeM पे एक रूल है। क्या रूल है? कि आप जो एमआरपी है मिनिमम उसका दस परसेंट आपको डिस्काउंट देना ही पड़ेगा। ये GeM का नॉर्म्स है। उससे कम कितना भी दे सकते हो, पर कम से कम दस परसेंट डिस्काउंट देना ही पड़ेगा। मतलब एक लाख बीस हज़ार है तो इस प्रोडक्ट को मैं बारह हज़ार यहाँ से कम करेंगे, एक लाख आठ हज़ार तक इस प्रोडक्ट को मैं बेच सकता हूँ। उससे कम में कोई भी बेच सकता है, पर एक लाख आठ हज़ार तक ये प्रोडक्ट आप बेच सकते हो। GeM में वो नॉर्म्स है। ये ऑफ़र प्राइस ये दे रहा है छह हज़ार, कोई है जो छह हज़ार में बेच रहा है। जो छह हज़ार में बेच रहा है उसके पास कितना क्वांटिटी है? उसके पास इतना क्वांटिटी अवेलेबल है, बाप, एक लाख क्वांटिटी अवेलेबल है। मतलब एक लाख भी किसी को चाहिए ये वाला प्रोडक्ट तो वो दे सकता है। कितने दिनों के अंदर? पंद्रह दिनों के अंदर। कितने दिनों के अंदर? फिफ्टीन डेज़ के अंदर वो एक लाख क्वांटिटी भी किसी को दे सकता है। कम से कम वो कितना क्वांटिटी देगा? तो कम से कम एक क्वांटिटी देगा। जब भी कोई प्रोडक्ट पब्लिश होता है तो उसका एक प्रोडक्ट आईडी बनता है, मतलब एक कोड पकड़ लो, तो ये कोड है इस प्रोडक्ट का। कंट्री ऑफ़ ओरिजिन, इसका मैन्युफैक्चरिंग कहाँ होता है? तो इंडिया में होता है। इसका मेक इन इंडिया, मतलब इसमें मेक इन इंडिया का परसेंटेज कितना है वो डिक्लेयर अभी नहीं किया है। मेक इन इंडिया के बारे में हम लोग आगे बात करेंगे, सिर्फ़ इतना समझ लो मेक इन इंडिया मतलब इसका मेक इन इंडिया में परसेंटेज कितना है वो अभी इसने नहीं बताया। कौन बेच रहा है इसको? तो रीसेलर बेच रहा है, कोई रीसेलर है। <clears throat> ये सोल्ड बाय, यहाँ पे दो चीजें आ सकता है, एक तो रीसेलर और एक ओईएम। यदि जो ब्रांड का ये प्रोडक्ट है वही कंपनी यदि इस प्रोडक्ट को खुद बेचे तो यहाँ पे ओईएम आएगा, OEM original equipment manufacturer. जो कंपनी इस प्रोडक्ट को बना रही है वो यदि खुद बेच रहा है तो यहाँ पे क्या लिखा आएगा? ओईएम। यदि मैं किसी से खरीद के बेच रहा हूँ तो मुझे लिखा आएगा रीसेलर। तो मैं ये प्रोडक्ट को किसी से खरीद के बेच रहा हूँ। शेखर सर का देखो क्वेरी आया, सेम चीज है। यदि कोई ओईएम मतलब मेरा प्रोडक्ट और मैं खुद बेच रहा हूँ, मैं ही मैन्युफैक्चरिंग करता हूँ और मैं ही बेच रहा हूँ तो ओईएम। मैं किसी से खरीद रहा हूँ, चाहे मैं डायरेक्ट कंपनी से खरीद रहा हूँ या किसी दूसरे से खरीद रहा हूँ और बेच रहा हूँ, तो मैं होगा रीसेलर। ये प्रोडक्ट रीसेलर और कैटलॉग दोनों नॉट वेरीफाइड है, मतलब ये ओईएम को इसके बारे में पता भी नहीं है। ओईएम को इसकी प्रोडक्ट के बारे में, जो कंपनी का ये प्रोडक्ट है उसको इसके बारे में पता भी नहीं, उसने इसको देखा तक नहीं है, नॉट वेरीफाइड, कोई वेरीफाइड नहीं। और रीसेलर मतलब जो बेच रहा है, इसको 6000 में जो बेच रहा है उसको भी वो नहीं जानता, और ये प्रोडक्ट का कैटलॉग जिसने बनाया है उस कैटलॉग को भी जो मैन्युफैक्चरर है उसके बारे में भी उसको कोई आइडिया नहीं। इसलिए रीसेलर नॉट वेरीफाइड और कैटलॉग नॉट वेरीफाइड ओईएम बोल के आ रहा है।
रीसेलर के लिए जीएसटी मैंडेटरी नहीं है, मैंने सर वो Registration के टाइम पे ही क्लियर किया है। जो ये प्रोडक्ट है है ना, जो ये प्रोडक्ट है उसका उसका टावर का कितना हाइट है, 20 मीटर, इंक्लूडिंग सिविल वर्क है, तीन साल का वारंटी है, नंबर ऑफ सॉफ्टवेयर दो है, इफेक्टिव लेंथ दस मीटर है। ऐसे इस प्रोडक्ट के बारे में डिटेल्स दिया हुआ है। देखो इतने सारे डिटेल्स दिए हुए हैं ना, यहाँ पे सब इस प्रोडक्ट के बारे में डिटेल्स अवेलेबल है। क्या क्या रहेगा, कैसा रहेगा, माउंटिंग एडजस्टेबल है, कैसा है, ये प्रोडक्ट के बारे में पूरा डिटेल्स में बता दिया गया है। तो ये पूरा प्रोडक्ट का डिटेल्स है। इस प्रोडक्ट के फोटोज है, कुछ ऐसा दिखेगा प्रोडक्ट उसके बारे में। अब बायर खरीदना चाहे तो खरीद सकता है। तो इसको हम लोग कैटलॉग बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? कैटलॉग। क्लियर है? कैटलॉग मतलब क्या होता है? प्रोडक्ट के कैटलॉग। अभी प्रोडक्ट के कैटलॉग में और भी कुछ चीजें जानना है। इसमें भी मैं कुछ चीजें छोड़ दिया, जैसे ट्रेंड्स छोड़ दिया, व्यू सेलर डिटेल्स छोड़ दिया। अभी ये मैं समझाऊँगा तो आप लोगों के लिए थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। तो ये हम लोग आगे जब मैं प्रोडक्ट का कैटलॉग समझाऊँगा तब मैं इसके बारे में और थोड़ा डिटेल्स में जाऊँगा। तब ट्रेंड्स, सेलर डिटेल्स, ये रेटिंग, ये ऐसा मार्क क्यों आ रहा है, तब मैं इसके बारे में फिर आपको आगे समझाऊँगा। इसमें कुछ चीजें और समझना है, जैसे कि प्रोडक्ट क्या है, Q3 से बिलोंग करते हैं। तो हर एक कैटेगरी में आपको कुछ चीजें मिल जाएगा, जैसे एलईडी लाइट डाल देते हैं, एलईडी लाइट सर्च। तो देखो यहाँ पे कहीं पर Q3 लिखा रहा है, कहीं पर Q4 लिखा रहा है, हर कैटेगरी के ये जो है ये कैटेगरी का नाम है, कैटेगरी के पास कुछ Q2 लिखा रहा है। ऐसे टोटल GeM पे छह कैटेगरीज है, Q1, Q2, Q3, Q4, Q5 और Q6। ऐसे टोटल GeM पे छह कैटेगरी है। अभी हर एक कैटेगरी के कुछ नॉर्म्स हैं, वो नॉर्म समझना पड़ेगा, है ना। वो नॉर्म्स को कैसे बोलते हैं। राजेश सर का एक क्वेरी है, I want to sell smart TV at एक लाख पैंतीस हजार, इज इट पॉसिबल? डिपेंड, हम लोग को आगे पता चलेगा, जब हम लोग उसके कैटलॉग खोलेंगे तो पता चलेगा ये पॉसिबल है या नहीं है, है ना। तो हर एक कैटेगरी के कुछ नॉर्म्स है, जैसे कि हम लोग एक पहले कैटेगरी खोल लेते हैं। ये एलईडी स्ट्रीट लाइट है, अब जब आप ये प्रोडक्ट, आप भी ये प्रोडक्ट बेचना चाहते हो, देखो ये नाइन रुपीज में, दस रुपया में भी कोई दे रहा है, आप भी ये प्रोडक्ट को बेचना चाहते हो, सेल करना चाहते हो, तो आप को ये प्रोडक्ट यदि आपको सेल करना है तो इस प्रोडक्ट को आपके प्रोफाइल में लिस्टिंग करना पड़ेगा, जिसको कैटलॉग को अपने प्रोफाइल में लिस्टिंग करना बोलते हैं। जब तक आप ये प्रोडक्ट को लिस्टिंग नहीं करोगे तब तक आपका प्रोडक्ट दिखेगा कैसे मार्केट में, और दिखेगा नहीं तो आपको खरीदोगे, खरीदेगा कैसे आपसे बायर। इसके लिए पहले आपको डिस्प्ले तो करवाना पड़ेगा। चलो हम लोग ऑनलाइन की बात छोड़ देते हैं, ऑफलाइन में मान लो मैंने एक इलेक्ट्रॉनिक्स का दुकान खोल के रखा है और मैंने एलईडी लाइट रखा ही नहीं है, तो कौन कस्टमर हमसे खरीदेगा? मुझे एक एलईडी लाइट डिस्प्ले तो करवाना पड़ेगा, जो मेरे पास एलईडी लाइट है तो मेरा कस्टमर हमसे पूछेगा मुझे ऐसा एलईडी चाहिए, एलईडी चाहिए, तो आप दे सकते हो क्या? तो सेम ऑनलाइन में भी है, वो तो वर्चुअल है, फिर भी आपसे कोई पूछ सकता है, या तो पूछने का भी नहीं है, वर्चुअल में कैसे पूछेगा? तो आपको यहाँ पे जो भी प्रोडक्ट बेचना है उसको डिस्प्ले करवाना पड़ेगा। डिस्प्ले करवाना मतलब वो प्रोडक्ट को अपने प्रोफाइल में लिस्टिंग करवाना, आप उस प्रोडक्ट को अपने प्रोफाइल में लिस्टिंग कराना पड़ेगा। तो यहाँ पे प्रोडक्ट लिस्टिंग करने के तीन तरीके हैं। एक बोलते हैं पेयर, दूसरा बोलते हैं क्लोन और तीसरा बोलते हैं नया। प्रोडक्ट लिस्टिंग करने के तीन तरीके हैं, चाहे तो आप इसको भी नोट डाउन कर सकते हो, इसकी भी जरूरत आपको आगे बहुत पड़ने वाली है, है ना। पेयर प्रोडक्ट लिस्टिंग करने के तीन तरीके हैं, क्या क्या? पेयर, क्लोन और न्यू। पेयर मतलब मान लीजिए मुझे ये सिस्का ब्रांड का ये प्रोडक्ट है, ये है ब्रांड का प्रोडक्ट है, ये इसका मॉडल नंबर है, है ना, और ये इसका प्राइस है। यही वाला प्रोडक्ट मैं भी बेचना चाहता हूं, सेम सेम सीरियल नंबर वाला, सेम ब्रांड का, सेम स्पेसिफिकेशन, पूरा पूरा सेम, सेम पिक्चर, सब कुछ सेम। यदि यही वाला प्रोडक्ट जो मार्केट में अवेलेबल है, ये मार्केट के GeM के मार्केट में अवेलेबल है, और यही वाला प्रोडक्ट मैं भी बेचना चाहता हूं, ये मॉडल नंबर वाला प्रोडक्ट मेरे पास भी है, पर मैं अपने रेट में बेचना चाहता हूं, अपने एरिया में, तो मैं इसको बेचने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसको बोलते हैं पेयर कर लेना। तो हम इस प्रोडक्ट को क्या करेंगे, पेयर कर लेंगे, मतलब सेम टू सेम प्रोडक्ट आप इसको कॉपी करेंगे और मेरे प्रोफाइल में डाल देंगे। जब कोई प्रोडक्ट मार्केट में अवेलेबल है और वही वाला प्रोडक्ट मैं भी बेचना चाहता हूं अपने रेट में, अपने लोकेशन में, तो हम उसको क्या बोलेंगे, पेयर करना।
कोई प्रोडक्ट मार्केट में अवेलेबल है, जब कोई प्रोडक्ट मार्केट में एक तो अवेलेबल होना चाहिए और सिर्फ मुझे उसमें रेट में बदलाव करना है, लोकेशन में चेंजेस करना है, क्वांटिटी में चेंज करना है और हम उस प्रोडक्ट को मेरे प्रोफाइल में लिस्टिंग करना चाहते हैं तो हम उसको करेंगे पेयर। पेयर करके हम अपना प्रोडक्ट लिस्टिंग कर सकते हैं। बट मुझे इसमें कुछ चेंजेस करने हैं, मुझे मेरा प्रोडक्ट का चीजें स्पेसिफिकेशन सेम है, जैसे कि मेरा प्रोडक्ट भी अठारह वाट का है, I P sixty five का है, दो साल वारंटी के साथ भी आता है, मतलब जो स्पेसिफिकेशन यहाँ पे दिया हुआ है मेरा प्रोडक्ट सेम स्पेसिफिकेशन का है, पर मेरा प्रोडक्ट अभी सिस्का ब्रांड का नहीं है, कोई दूसरा ब्रांड का प्रोडक्ट है, तो मेरा प्रोडक्ट देखने में भी अलग है, इसका मॉडल नंबर भी अलग है और मेरा प्रोडक्ट का नाम भी थोड़े अलग है, प्राइस भी अलग है, एमआरपी भी अलग है, सिर्फ स्पेसिफिकेशन सेम है, सेम स्पेसिफिकेशन का प्रोडक्ट है, सिर्फ स्पेसिफिकेशन सेम है, बाकी की चीजें अलग है। तो हम क्या करेंगे, इस प्रोडक्ट को क्लोन करना। ऐसे कंडीशन में यदि आप कोई प्रोडक्ट लिस्टिंग करना चाहते हो तो उसको बोलते हैं क्लोन। इन शॉर्ट पेयर मतलब पूरे प्रोडक्ट को, ये जो पूरे कैटलॉग है, ये कैटलॉग को अपने प्रोफाइल में लिस्टिंग कर लेना एज इट इज, इसको बोलेंगे पेयर। यदि मैं कोई प्रोडक्ट का सिर्फ स्पेसिफिकेशन को कॉपी कर रहा हूं तो हम इसको बोलेंगे क्लोन। और यदि आप मार्केट में पूरी तरीके से अपने ही तरीके से नया प्रोडक्ट लॉन्च कर रहे हो GeM में, तो उसको बोलेंगे न्यू। तो प्रोडक्ट में लिस्टिंग करने के तीन तरीके, पेयर, यदि मार्केट में कोई प्रोडक्ट अवेलेबल है उसी प्रोडक्ट को सेम में भी बेचना चाहता हूं तो उसको पेयर। सिर्फ स्पेसिफिकेशन को यदि हम अपने प्रोफाइल में लिस्टिंग करना चाहते हैं पर प्रोडक्ट हमारा दूसरा ब्रांड है तो हम क्लोन, और पूरा प्रोडक्ट ही नया ब्रांड के साथ मॉडल के साथ सब कुछ नया मेरा मेरे तरीके से, तो हम उसको करेंगे नया। बोलो कुछ डाउट्स है इसमें से किसी को तो बताओ, किसी को कुछ पूछना है? क्लियर है? हाँ राकेश सर बोलिए।
If uh, I do the pair, then I need a permission for same or not?
Depend upon brand.
Okay.
ये ब्रांड कैसा बताता है कि आपको उस ब्रांड से परमिशन लेना है या नहीं लेना है। देखो यहाँ पर भी एक लॉजिक आती है, अभी मैं इसको एक्चुअली ये थोड़ा इग्नोर कर रहा था, फिर भी मैं आपने पूछा तो मैं अभी बता देता हूँ। जैसे कि ये ब्रांड सिस्का, ये ब्रांड है, ये हम इसको पेयर करने के लिए मुझे इससे परमिशन लेने पड़ेगी क्या सिस्का से, जिसको हम लोग GeM के लैंग्वेज में ऑथराइजेशन बोलते हैं। ऑथराइजेशन चाहिए क्या? तो ये डिपेंड अपॉन ब्रांड। इस ब्रांड को तो यहाँ पे पता चलता है, देखो ओईएम वेरीफाइड रीसेलर, मतलब ये ब्रांड ने जो इस प्रोडक्ट को बेच रहा है उसको इसने वेरीफाइड किया है। किसने वेरीफाइड किया है? मैन्युफैक्चरर ने वेरीफाइड किया है ना। मतलब ये ब्रांड GeM पे अवेलेबल है एज ए ओईएम, सिस्का ब्रांड GeM पे एज ए ओईएम लिस्टिंग है, इसलिए तो वेरीफाइड किया है। तो फिर आप यदि सिस्का ब्रांड का प्रोडक्ट लिस्टिंग करना चाहते हैं तो हो सकता है आपको उससे परमिशन लेना पड़ेगा। विदाउट परमिशन हम उस प्रोडक्ट को नहीं बेच सकते, क्योंकि हर एक में देखो ओईएम वेरीफाइड है। अब यदि आपको सिस्का का प्रोडक्ट बेचना है, इस कैटेगरी में सिस्का ब्रांड का कोई भी प्रोडक्ट आपको बेचना है तो आपको उससे ऑथराइजेशन मस्ट लेना है। पर ऐसे बहुत सारे ब्रांड मिलेंगे जिसमें आपको ऑथराइजेशन की जरूरत नहीं है। जैसे कि और एक कंपनी देखते हैं, लिगेरो, ये कौन सा है कैसे पता चलेगा? यहाँ से। इसमें क्या है, reseller not verified, catalogue not verified. अब यदि आप ये ब्रांड का प्रोडक्ट बेचते हो तो इस ब्रांड से कोई परमिशन लेने की जरूरत नहीं, आप डायरेक्ट इस प्रोडक्ट को लिस्टिंग कर सकते।
Got it.
क्लियर है सर? इन शॉर्ट मेरा बोलने का कंसर्न ये ऐसा है, देखो बाकी लोगों के लिए शायद जो लोग बिल्कुल नए हैं उनको थोड़ा सा मेरी ये चीजें समझने में दिक्कत होगी, फिर भी मैं आपको एक क्लियर करता हूँ, जिनको थोड़ा पता है उनको समझ में आ जाएगा।
Clear, clear.
आगे आप लोगों को और भी आगे एक्सप्लेन करूंगा डिटेल्स में। यदि कोई ब्रांड GeM पे रजिस्टर्ड है एज ए ओईएम, उस ब्रांड का प्रोडक्ट यदि अपने प्रोफाइल में लिस्टिंग करोगे तो उससे आपको परमिशन लेना पड़ेगा। यदि कोई ब्रांड का प्रोडक्ट सिर्फ उनका ब्रांड रजिस्टर्ड है पर वो एज ए ओईएम रजिस्टर्ड नहीं है और उस प्रोडक्ट को आप लिस्टिंग करना चाहते हो तो उस प्रोडक्ट को आपको कोई ऑथराइजेशन नहीं लगेगा। विदाउट एनी ऑथराइजेशन या विदाउट एनी परमिशन उस ब्रांड के प्रोडक्ट को आप बेच पाओगे। सिंपल लॉजिक में समझना है तो यहां से समझ लेने का, कोई ब्रांड का प्रोडक्ट खोलो और यहां देख लो, रीसेलर नॉट वेरीफाइड और कैटलॉग नॉट वेरीफाइड है तो आपको इस ब्रांड से परमिशन लेने की जरूरत नहीं है। यदि कोई प्रोडक्ट में रीसेलर या कैटलॉग वेरीफाइड है तो आपको उस ब्रांड से परमिशन लेना पड़ेगा, तो ही आप प्रोडक्ट को लिस्टिंग कर सकते हो, नहीं तो नहीं।
ओईएम कैसे रजिस्टर्ड होगा सर आगे बताऊँगा ओईएम। हाँ मृत्युंजय सर बोलिए, मृत्युंजय सर।
सर ये यदि कोई ब्रांड रजिस्टर्ड नहीं है तो और उसका कोई ओईएम भी नहीं है सर इंडिया में, तो वो कैसे रजिस्टर्ड होगा सर पे?
हाँ हाँ, वो आपको सिर्फ उनका ब्रांड रजिस्टर हो सकता है, वो आप भी रजिस्टर कर सकते हो उनसे।
ओके।
एक यदि इंडिया की ब्रांड, यदि कंपनी इंडिया की नहीं है तो आपको उनसे एक ऑथराइजेशन लेटर लेना पड़ेगा। उस ऑथराइजेशन लेटर को आप अपलोड कर दो, वो ब्रांड GeM पे रजिस्टर्ड हो जाएगा।
Okay.
यदि कंपनी इंडिया की है तो ट्रेडमार्क लगेगा।
Okay okay thank you.
ठीक है, तो ये है प्रोडक्ट के बारे में। अब आते हैं यहाँ पे, ये ये कैटेगरी किस लिए है, क्यू थ्री क्यू फोर, जैसे हम लोगों ने देखा था एलईडी में ही देखा था। एलईडी बोल के सर्च कर दिया तो एलईडी में देखो बहुत सारी चीजें क्यू टू में है, कोई क्यू थ्री में है, कोई क्यू वन में भी होगा, कोई क्यू फाइव में भी होगा और क्यू क्यू सिक्स में होगा। अभी उसके हिसाब से उसके रूल्स बदल, बदल जाते हैं। जैसे कि क्यू वन, क्यू वन में मेजर जो कैटेगरी है, मेजर जो प्रोडक्ट है वो है ऑटोमोबाइल, जैसे कि कार्स। ये क्या है, क्यू वन कैटेगरी। मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं बोल रहा हूँ खाली कार ही आएगा या ऑटोमोबाइल ही आएगा, ये छोड़ के दूसरा भी कुछ चीजें आ सकती है। हम यहाँ पे डिस्का आपको एग्जाम्पल के तौर पे बताया कि कार, हम यहाँ पे बात कर रहे हैं क्यू वन कैटेगरी का। यदि कोई कैटेगरी क्यू वन से बिलोंग करता है तो उसके लिए रूल क्या हो, हम वो बात कर रहे हैं। उसके लिए रूल ये होगा कि वो प्रोडक्ट सिर्फ ओईएम खुद ही बेच सकता है, इसमें रीसेलर को एंट्री नहीं है। यदि कोई कैटेगरी क्यू वन से बिलोंग कर रहा है तो उसमें रीसेलर को एंट्री नहीं है। देखो कोई भी प्रोडक्ट रीसेलर नहीं बेच रहा, खाली ओईएम खुद बेच रहा है, क्योंकि ये क्या है, क्यू वन कैटेगरी से बिलोंग करता है। तो क्यू वन में नॉर्म्स क्या है, क्यू वन में सिर्फ ओईएम को अलाउड है, रीसेलर को यहाँ पे अलाउ ही नहीं है। ये हो गया क्यू वन का। क्यू टू के क्या नॉर्म्स है, क्यू टू में मेजर आइटम है आईटी के प्रोडक्ट, जैसे कि laptop, desktop, computer, printer, projector, cartridge, है ना, और इलेक्ट्रॉनिक्स, बड़े इलेक्ट्रॉनिक्स भी, जैसे कि टीवी, एसी, वॉशिंग मशीन तो देखा नहीं, फ्रिज क्यू थ्री में है, देखो फ्रिज नहीं है क्यू टू में। तो ये GeM बदलता है, जब GeM के हिसाब से भी चलता है। ऐसे कुछ चीजें हैं जो क्यू थ्री में है, फ्रिज जो है रेफ्रिजरेटर वो क्यू थ्री में है। तो ऐसे मेजर आइटम है और बहुत बड़े बड़े इक्विपमेंट्स भी, इंक्लूडिंग बहुत सारे छोटे इक्विपमेंट भी है, जैसे फॉगिंग मशीन, ऐसे कुछ मशीन्स भी है जो क्यू टू से बिलोंग करते हैं। सीसीटीवी तो देखते हैं हम लोग, है ना, सीसीटीवी।
कैमरा फॉर सीसीटीवी सिस्टम है ना, ये Q2 से। केबल से एसेसरीज वगैरह Q4 में गया, पीटीजेड कैमरा Q2 में है, तो ऐसा लिखा हुआ आता है, तो आपको पता चलेगा। ऐसा आप सर्च कर दोगे तो पता चल जाएगा कि आपका प्रोडक्ट Q3 से है या Q2 से। Solar powered with street light CCTV system Q2 से, डिपेंड। तो जो कैटेगरी Q2 से उनके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। या लैपटॉप ले लो, डेस्कटॉप ले लो, क्या लैपटॉप नोटबुक बोलते हैं Q2 से, देखो है ना, नोटबुक लैपटॉप फिर से आ गया तो Q2 से, नोटबुक नेटबुक, अभी नेटबुक क्या पता नहीं, तो ये Q2 से है। तो ऐसे आपको चीजें हैं। डॉकिंग स्टेशन देखो, कंप्यूटर का कोई एसेसरीज है, लैपटॉप बैटरी भी Q2 से है। आधार इनरोलमेंट किट ये भी Q2 से, ये सब अभी किट है, छोटे आइटम बड़े ही है तो बहुत महँगा है, एक लाख नौ हजार का ये पूरा किट भी Q2 से। तो डिपेंड, मेरा कंसर्न है डिपेंड। यहाँ पे GeM ये सब कौन डिसाइड करता है? ये प्रोडक्ट Q2 में होगा, Q3 में होगा, Q4 में होगा, Q1 में होगा, ये GeM डिसाइड करता है। आज ये Q2 में है, कल ये Q3 में भी जा सकता है। GeM चेंज भी कर देता है कभी कभार। जैसे कॉपियर पेपर कुछ दिन पहले Q3 में था, उसके बाद उसको Q2 में बदल दिया, अभी वो Q4 में चला गया। तो GeM बदल भी देता है, बदल दिया तो उसके रूल्स बदल जाएँगे। तो जब जैसा कैटेगरी, फिलहाल हम लोग बात कर रहे हैं Q2 कैटेगरी का। यदि कोई भी प्रोडक्ट Q2 से कैटेगरी से बिलोंग कर रहा है, कोई भी कैटेगरी Q2 कैटेगरी से बिलोंग कर रहा है, तो उसमें विदाउट ऑथराइजेशन कोई भी प्रोडक्ट आप बेच ही नहीं सकते। विदाउट ऑथराइजेशन कोई भी प्रोडक्ट बेच ही नहीं सकते। कि हम लोग चलो देख लेते हैं डेस्कटॉप कंप्यूटर, इसमें अनब्रांडेड बोल के नहीं होता, Q2 में अनब्रांडेड नहीं होगा, क्योंकि इसमें मस्ट है Q2 प्रोडक्ट में आपको अपना brand as a OEM register करना ही पड़ेगा, चाहे कोई भी ब्रांड हो। जैसे कि आरडीपी, हमको पता भी नहीं है ब्रांड कौन सा है और है भी कि नहीं सच में, पर ये Q2 प्रोडक्ट है। तो देखो यहाँ पे मस्ट OEM वेरीफाइड ही रहेगा, तो आप ये ब्रांड का प्रोडक्ट विदाउट ऑथराइजेशन नहीं बेच सकते। ये Q2 का नाम से, चाहे कोई भी ब्रांड ले लो। ये तो हम लोगों ने आरडीपी देख ही लिया, अब बीटी देखो, ये कंपनी है, बीटी का प्रोडक्ट OEM वेरीफाइड। चाहे आप कोई भी Q2 में कोई भी प्रोडक्ट ले लो, विदाउट ऑथराइजेशन आप बेच ही नहीं सकते। Q2 कैटेगरी में कोई भी आइटम विदाउट OEM के परमिशन के आप नहीं सेल कर सकते। ये Q2 का नॉर्म्स है। क्लियर है? Q1 और Q2 में किसी को कोई डाउट्स है तो बताओ।
चलिए फिर आते हैं Q3, जैसे कि हम लोगों ने एलईडी लाइट वगैरह देखा था, है ना। यहाँ पे मैक्सिमम आइटम Q3 से बिलोंग करता है, मैक्सिमम। तो Q3 में जैसे कि LED assembly, LED street light, है ना, और भी ऐसे बहुत, डस्टबिन ले लो, डस्टबिन इसको क्या बोलते हैं हम लोग, डस्टबिन को, डस्टबिन को ये बोलते हैं waste management, waste accessories, waste container and accessories ऐसे बोलते हैं, है ना। तो ये है देखो डस्टबिन, फुट ऑपरेटर, अलग अलग अभी डस्टबिन है, आउटडोर ट्विन वेस्ट बिन, ऐसे अलग अलग बोल रहे हैं। जो भी प्रोडक्ट होगा, मेडिकल का वेस्ट बिन का अलग कैटेगरी है, तो आप यहाँ से आपको पता है। तो ऐसे अलग अलग देखो कैटेगरी है। तो सब मैक्सिमम ये लोग Q3 से ही बिलोंग कर रहा है। एक है Q5 से, हैंडक्राफ्ट आइटम है इसलिए Q5 है, बाकी सब कुछ Q3 से। तो ऐसे डिपेंड अलग अलग आइटम के Q3 में जो भी है। तो हम लोग बात कर रहे हैं Q3 आइटम का, जो Q3 से बिलोंग करता है। जो भी प्रोडक्ट Q3 से बिलोंग करता है उसके रूल्स क्या है, उसमें है डिपेंड अपॉन ब्रांड। अब ये प्रोडक्ट एन है, एन मतलब क्या, अनब्रांडेड। अब मुझे बताओ इस प्रोडक्ट को बेचने के लिए Q3 में क्या है, depend upon brand. Q3 का नॉर्म्स क्या है, डिपेंड अपॉन ब्रांड। ब्रांड के अकॉर्डिंगली यदि वो ब्रांड GeM पे रजिस्टर्ड है एज ए ओईएम, तो उस प्रोडक्ट को आपको ऑथराइज लेना पड़ेगा, यदि नहीं है तो लेने की जरूरत नहीं। तो मुझे बताओ ये अनब्रांडेड प्रोडक्ट है, इस प्रोडक्ट को मुझे बेचने के लिए परमिशन लगेगा या नहीं? चलो चैट बॉक्स में रिप्लाई करो फटाफट। ये प्रोडक्ट को, ये अनब्रांडेड का प्रोडक्ट है, एनए मतलब अनब्रांडेड, तो ये प्रोडक्ट को बेचने के लिए मुझे ओईएम से परमिशन लेना पड़ेगा, यस और नो? बस गिन के पाँच ही लोग रिप्लाई के लिए, पैंतीस लोगों में पाँच लोग। अब आया रिप्लाई, कम से कम तो फिफ्टी परसेंट रिप्लाई चाहिए। सब नो। क्यों नो? यस क्यों नहीं, ये समझना चाहता हूं। क्योंकि ये ब्रांड GeM पे रजिस्टर्ड ही नहीं है, ये एज ए ओईएम ही नहीं है कोई। तो एब्सोल्युटली मुझे ये प्रोडक्ट को बेचने के लिए कोई परमिशन की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब ऐसा नहीं है कि कोई ब्रांड के प्रोडक्ट को बेचने के लिए मुझे परमिशन लगेगा, नहीं भी लग सकता है, डिपेंड अपॉन ओईएम, वो एज ए ओईएम रजिस्टर्ड है कि नहीं। अब जैसे जीएम डस्टबिन, ये कोई ब्रांड है, अब इस प्रोडक्ट को बेचने के लिए मुझे परमिशन लगेगा, ये यहाँ बताएगा ओईएम वेरीफाइड है, मतलब अब इस ब्रांड को मुझे यदि बेचना है तो मुझे GeM से परमिशन, मतलब GeM से नहीं ओईएम से परमिशन लेना पड़ेगा। सेलो का देखते हैं, सेलो को बेचने के लिए परमिशन लगेगा या नहीं? अब ये आपको ब्रांड पता है है ना? शायद मुझे लग रहा है नहीं लगता, देखो नहीं लगता। अब ये सेलो कंपनी का कोई भी प्रोडक्ट बेचने के लिए आपको कोई परमिशन की ज़रूरत नहीं है। आप ये ब्रांड को without any authorization, without any permission बेच सकते हो। तो Q3 में क्या नॉर्म्स देखा हम लोगों ने? डिपेंड अपॉन ब्रांड। ब्रांड हमें बताएगा उस प्रोडक्ट को बेचने के लिए मुझे ऑथराइजेशन की ज़रूरत है या नहीं। ये Q3 का नॉर्म्स है। आते हैं Q4 में। जैसे हम लोगों ने एग्जांपल लिया ही था, कॉपियर पेपर जो सबसे ज़्यादा चलता है, कॉपियर पेपर, और ये बहुत घुमाया आपने, कब किस कैटेगरी में डाल दिया पता ही नहीं, कभी Q3 में, कभी Q2 में, Q Q4 में, एक साल में इसने तीन कैटेगरी घूम लिया है आजकल। अभी Q4, जैसे ये Q4 category, Q4 category का नॉर्म्स क्या है? अभी इसमें डिपेंड अपॉन ब्रांड नहीं है, चाहे वो कोई भी ब्रांड हो, विदाउट परमिशन ओईएम वो कोई, चाहे वो ओईएम खुद बेच रहा हो तो भी हम उस प्रोडक्ट को विदाउट एनी परमिशन हम बेच सकते हैं। मतलब अभी Q4 में कोई भी प्रोडक्ट होने दो, मुझे कोई परमिशन की ज़रूरत नहीं, हम उस प्रोडक्ट को सेल कर सकते हैं विदाउट एनी परमिशन, चाहे कोई भी प्रोडक्ट Q4 से बिलोंग करता हो, जैसे कि बिंडल्स। अब ये ब्रांड को देखते हैं, इसमें ओईएम वेरीफाइड रहे या ना रहे कोई फ़र्क नहीं पड़ता अपने को। कॉपी गोल्ड है, सेंचुरी है, ये फ़ेमस ब्रांड है, आप लोगों को पता होगा, तो हम लोग ऐसे ले लेते हैं। जेम साइट स्लो चल रहा है या मेरा इंटरनेट स्लो चल रहा है, खुल ही नहीं रहा है। समझ में आ रहा है कि नहीं लेक्चर, या किसी को समझ में नहीं दिक्कत आ रहा है तो बताओ। थोड़े से मेरे साथ भी यूज टू हो जाओ तो फिर हम लोग कल एकदम प्रॉपर वे से चलेंगे। ये तो नॉट वेरीफाइड है, तो ये तो सवाल ही नहीं उठता, Q2 में होने दो या Q3 में होने दो या Q4 में होने दो, ये तो नॉट, तो हम जिसको तो बेच ही सकते हैं सेंचुरी को। अभी एक देखते हैं बिंडल्स के, ये भी नॉट वेरीफाइड है, छोड़ दो। चलो दूसरा ब्रांड लगते हैं, अनब्रांडेड है तो ये तो सवाल ही नहीं उठता। ये देखो के बी सिल्वर, अब ये कौन सा ब्रांड है, इस ब्रांड का देखते हैं। इस ब्रांड में ओईएम वेरीफाइड है, है ना। अभी मुझे इस यदि ये अभी यदि ये प्रोडक्ट को बेचना है तो मुझे इससे परमिशन लेने की ज़रूरत है, ये ब्रांड से। पर जबकि ये Q4 category से है, इसलिए मुझे इस प्रोडक्ट को बेचने के लिए कोई परमिशन की ज़रूरत नहीं है, ना कोई ऑथराइजेशन की ज़रूरत है, ना कुछ। हम ये प्रोडक्ट भी सेल कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये कैटेगरी Q4 है। तो याद रखो, समझ में आ गया? Q1, Q2, Q3 और Q4 के नॉर्म्स। Q1 में समरी में एक बार चलते हैं, शॉर्ट में बताता हूँ। Q1 में रीसेलर अलाउड नहीं है, रीसेलर को अलाउड ही नहीं है, सिर्फ़ OEM बेच सकता है। Q2 में विदाउट ऑथराइजेशन आप कोई भी प्रोडक्ट बेच ही नहीं सकते एज ए रीसेलर। ये Q2 का नॉर्म्स है। Q3 में डिपेंड अपॉन ब्रांड, यदि वो brand as a OEM registered है तो उससे परमिशन लगेगा, यदि वो brand as a OEM registered नहीं है तो उससे विदाउट कोई विदाउट एनी परमिशन आप Q2 Q3 का प्रोडक्ट बेच पाओगे। और Q4 में कोई भी प्रोडक्ट हो, आपको कोई परमिशन की ज़रूरत नहीं है। यदि कोई भी प्रोडक्ट Q4 से बिलोंग कर रहा है तो आप बिंदास प्रोडक्ट बेचो, कोई परमिशन नहीं लगेगा। जैसे कि एलईडी फ्लैश लाइट मतलब टॉर्च लाइट, तो आपको इसके लिए कोई परमिशन किसी से नहीं लेना पड़ेगा, ठीक है, चाहे वो कोई भी ब्रांड क्यों ना हो। जैसे ये ब्रांड, ये देखो, ये एसेस्ड है, मतलब ये OEM वेरीफाइड है, तो भी मुझे ये वाला प्रोडक्ट भी हम बेच सकते हैं, चाहे वो फिलिप्स हो या कोई भी ब्रांड हो। तो ये कुछ नॉर्म्स है। समझ में आ गया? Q1, Q2, Q3, Q4 ये मेजर है। अब आते हैं Q5 and Q6। Q5 में हैंडक्राफ्ट आइटम, जैसे कि हम लोगों ने देखा था एलईडी का, एक में मुझे दिखाया था एलईडी में Q5 का एक प्रोडक्ट था ना, हैंडक्राफ्ट बोल के था, हैंड देखा था आप लोग, आया था Q5 में, थोड़े देर पहले हम बता रहे थे। बहुत कम प्रोडक्ट है जो घर में बनता है सामान, है ना, ऐसे Q5 में है बहुत सारा, ये Q4 में हैंडीक्राफ्ट किया, हैंडक्राफ्ट करते हैं। अब देखते हैं, देखो ये handcraft floor mats Q1 में, हैंडक्राफ्ट हैंडबैग Q1 में, तो यहाँ पे खाली OEM अलाउड होगा। अब ये कैटेगरी के ऊपर आने का, अब इसमें भी नहीं है कोई भी Q5 में, तो ऐसे Q5 में है कुछ चीजें जो हैंडक्राफ्ट घर में बना हुआ चीजें है, है ना, महिला बचत गट वगैरह बनाती है, ये Q5 में आता है। ऐसे कुछ प्रोडक्ट है घर में बना हुआ, तो उस प्रोडक्ट को Q5 में, जहाँ पे रीसेलर और OEM दोनों का अलाउड है, कोई भी बेच सकता है, यहाँ पर भी कोई परमिशन का ज्यादा प्रॉब्लम नहीं आता, क्योंकि उसमें जनरली ब्रांड होते ही नहीं है।
तो ये क्यू फाइव है। और क्यू सिक्स में क्या रहता है फिर? क्यू सिक्स को बोलते हैं हम लोग O P O D O D O P one district one product नाम सुना होगा, बहुत थोड़े दिन पहले बहुत ऐड हो रहा था, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट। देखो यहाँ पे, या फिर यहाँ देखा होगा हम लोग, है क्या ये? चल निकाल दिया यहाँ से। हाँ, O D O P, one district one product. ये जो प्रोडक्ट है इसको क्यू सिक्स बोलते हैं। अभी वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट मतलब, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट मतलब हर जगह का जो चीजें फेमस है उस डिस्ट्रिक्ट का, उसको ओ डी ओ पी की कैटेगरी में रखा गया और उसको नाम दिया गया क्यू सिक्स। जैसे कि कोई भी स्टेट बताओ, किसी का भी बताओ, स्टेट बताओ। जैसे दिगंबर सर का मैं एग्जांपल के लिए ले लेता हूँ, मुझे पता है दिगंबर सर महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं और सोलापुर डिस्ट्रिक्ट से है। दिगंबर सर है क्या?
यस सर यस
बोलो सर, क्या है सोलापुर का फेमस?
चद्दर।
चद्दर, बराबर, बेडशीट है ना, फेमस है।
यस सर।
तो देखो ये जो प्रोडक्ट है ये कहाँ से बिलोंग करेगा? क्यू सिक्स से। देखो हम लोगों ने महाराष्ट्र लिया, सोलापुर लिया, सर्च आया क्या? देखो सोलापुर टॉवेल्स टेरी ओडीओपी में है ना, कोई जो भी है फैब्रिक आइटम आ गए, टॉवेल्स, चद्दर वगैरह, ये क्यू सिक्स में आ गया। जैसे अलग और भी ले लेते हैं, गुजरात। बोलो गुजरात का डिस्ट्रिक्ट का नाम बताओ, कौन सा डिस्ट्रिक्ट? ये सब डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे है। कहाँ गया? राकेश सर, राकेश देसाई, अहमदाबाद।
Ahmedabad, Ahmedabad,
अहमदाबाद में कोई भी फेमस नहीं दिखा रहा है सर। यहाँ पे ये सब डिस्ट्रिक्ट का नाम है, देखो
Surat,
कच्छ, कच्छ बता रहे हैं। चलो कच्छ, कच्छ में क्या फेमस है?
Kutch, okay.
एम्ब्रॉयडरी फेमस है यहाँ का।
Bandhani embroidery है लाइक दिस.
हाँ, तो ये, तो ये जो प्रोडक्ट होंगे उस डिस्ट्रिक्ट का, मेरा बोलने का कंसर्न है कि वहाँ पे जो भी चीजें फेमस है उसको बोलेंगे वो ओ डी ओ पी के कैटेगरी में आएगा और वो होगा क्यू सिक्स। ठीक है, तो ये जेम
अभी sir I have one doubt that Gujarat board की अगर बुक्स रहेगी वो गुजरात के लिए फेमस रहेगी ना सर, ऐसा कुछ नहीं?
हाँ, मतलब वो ऑल ओवर इंडिया में गुजरात की कोई चीजें हैं, कोई डिस्ट्रिक्ट की वो चीजें हैं जो ऑल ओवर इंडिया फेमस है,
ओके ओके ओके
वैसे चीजों को हम लोग ओ डी ओ पी में रखा गया है ना। चाहे वो फूड आइटम भी हो सकता है, जैसे शायद मुझे लगता है महाराष्ट्र का तो पता है मुझे ज्यादातर, आ, कहाँ का, सांगली का ना, वहाँ पे ये फ़ेमस है, क्या बोलते हैं फ़ूड आइटम में। मुझे भी अभी याद नहीं आ रहा एग्जैक्ट तो ऐसे फ़ूड आइटम भी है यहाँ पे, ऐसा नहीं कि फ़ूड आइटम नहीं है। तो जो भी चीज़ें प्रोडक्ट हो या कोई ऐसा कोई आइटम हो तो वहाँ का वो चीज़ें फ़ेमस को यहाँ पे रखा गया है। One district one product misal pav या जमीर सर ने देखो बताया। चलो एनीवे समझते हैं, ये था क्यू सिक्स बीकानेर का भुजिया, देखो श्याम सर ने बोला, बीकानेर का भुजिया, बराबर है, भुजिया है, कहाँ? राजस्थान में। तो ऐसी चीज़ें भी क्यू सिक्स कैटेगरी से बिलोंग करेगा। एनीवे चलो तो ये था हम लोगों का प्रोडक्ट का। कैटेगरी वाइज क्या होता है, क्लोन क्या, एक बेसिक चीज़ें हम लोगों ने समझा। पेयर, क्लोन क्या होता है, एक वर्ड को यूज़ टू समझे, क्यू वन क्यू टू को समझे, बनारस साड़ी, बराबर बहुत सारी चीज़ें हैं ऐसी, है ना। अब अपना अपना सर्च करके देख सकते हैं फिर अपना अपने। आगे चलते हैं हम थोड़ा सा और इसको सर्विसेज़ में अभी। सर्विसेज़ में क्या है? सर्विसेज़ में भी सेम चीज़ें हैं, देखिए क्या क्या है सर्विसेज़ बताओ। जैसे हम लोग सर्विसेज़ में देखना चाहते हैं, बोलो किसी का कोई भी सर्विसेज़ है तो बताओ, मैं वो बता देता हूँ।
Man power sir.
मैन पावर, बस मैन पावर। तो मैन पावर में देखो बहुत सारी चीज़ें facility management, multimedia creative consultant, horticulture, man power, सादा। अब मैन पावर में भी अलग अलग है, fixed, mean man days, minimum wages, है ना, ऐसे अलग अलग भी। तो इसको आपको थोड़ा समझना पड़ेगा। जैसे फिक्स्ड मंथली सैलरी जो होता है उसको फिक्स्ड बोलते हैं। मैन डेज़ जितना दिन काम करेगा थोड़े दिन के लिए चाहिए तो उसको मैन डेज़। और मिनिमम वेजेस, गवर्नमेंट की तरफ़ से हर चीज़ का एक गवर्नमेंट की तरफ़ से एक सैलरी हर पर डे का एक फिक्स होता है। जैसे कि मैन पावर जब काम करता है तो ये हर डिस्ट्रिक्ट का वहाँ का लेबर कमिश्नर फिक्स करता है जो वहाँ पे मैन पावर का रेट क्या रहेगा, चाहे वो लेबर हो, अनस्किल्ड लेबर हो, स्वीपर हो, माली हो, इंजीनियर हो, डॉक्टर हो, हर एक का ये डिस्ट्रिक्ट बाय डिस्ट्रिक्ट बदल जाता है। डिस्ट्रिक्ट में भी अलग होता है, रूरल का अलग, अर्बन का अलग, जोन वाइज भी अलग होता है, zone one, zone two, zone three, जहाँ पे जैसा डेवलपमेंट है उसके हिसाब से वहाँ पे रेट डिसाइड होता है मैन पावर का, ये वहाँ का लेबर कमिश्नर डिसाइड करता है। तो उतना गवर्नमेंट को मतलब बोलने का मतलब है मिनिमम वेजेस, जितना रेट बोलेगा, चाहे वो प्राइवेट कंपनी हो या गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन हो, उतना आपको देना ही पड़ेगा।
जैसे एक अनस्किल्ड लेबर है, मैं पूना डिस्ट्रिक्ट की बात कर रहा हूँ, जहाँ पे फ़िलहाल रेट चल रहा है पांच सौ तीस रुपया। तो चाहे वो अनस्किल्ड लेबर कहीं पर भी काम करे, उसको पर डे फाइव थर्टी रुपीज मिलेगा ही मिलेगा, कम से कम उतना देना ही है। यदि आप उतना नहीं दे रहे हो तो आप गलत कर रहे हो। कभी वो लेबर उठ के लेबर कमिश्नर में चला गया तो आपके लिए बहुत महँगा पड़ जाएगा, कि वो गवर्नमेंट के नॉर्म्स को आप तोड़ रहे हो। तो इसको मिनिमम वेजेस बोलते हैं। आप उससे ज्यादा दे सकते हो पर उससे कम नहीं दे सकते। तो गवर्नमेंट की तरफ से ये चीजें फिक्स होती है, तो इसको बोलते हैं मिनिमम वेजेस। तो मैन पावर आउटसोर्सिंग, इसमें सब आते हैं। कोई भी मैन पावर यदि काम कर रहा है तो हम लोग इसको मैन पावर बोलते हैं। इसके कुछ नॉर्म्स है, जैसे कि लिस्ट ऑफ प्रोफाइल में कैसा रहेगा, एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट हो सकता है, डेटा एंट्री, अलग अलग है बहुत सारे डिपार्टमेंट, और उसमें ये सब लोग काम कर सकते हैं। तो आप इतने सर टाइप के चीजें सप्लाई कर सकते हो, है ना। तो ये है इसका डिटेल्स वगैरह। यदि आप डिटेल्स देखना चाहते हो, एस एल ए जो सर्विस लेवल एग्रीमेंट बोलते हैं, आपके और बायर और सेलर के बीच में जब ये कॉन्ट्रैक्ट मिलता है तो एक एग्रीमेंट होता है, तो उसका ये ड्राफ्ट कॉपी यहाँ पे पड़ा है ताकि आप पढ़ लो। यदि उसको पेनल्टीज होगा तो क्या रहेगा, कम से कम कितने दिनों का वर्किंग रहेगा, पेमेंट के टर्म्स क्या रहेंगे, ये पूरे डिटेल्स दिया हुआ है। ये यदि आपको एक्टिवेट करना है तो आपके पास क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, है ना। मैन पावर का कैलकुलेशन कैसा होगा वो आपको बताया है, मिनिमम वेजेस कैसे कैलकुलेट करेंगे, क्या-क्या आपको रूल्स फॉलो करना पड़ेगा, इतने एनेक्सचर वन के रूल्स फॉलो करना पड़ेगा, the minimum wages act, the payment wages act, the bonus wages act, ये सब एक्ट आपको यदि आप मैन पावर में डील कर रहे हो तो ये फोर्टी एक्ट आपको फॉलो करना पड़ेगा, ये फोर्टी एक्ट के रूल्स आपको फॉलो करना पड़ेगा। तो ऐसे आपको बहुत सारी चीजें बताया है। अब मैन पावर के लिए जनरली नॉर्म्स क्या है, क्या नॉर्म्स है मैन पावर के लिए, मैन पावर की बात हो रही है इसलिए मैं बता रहा हूँ। ईपीएफ होना जरूरी है, है ना। तो यहाँ पे आपको यदि आप मैन पावर में काम करना चाहते हो तो आपके पास ईपीएफ होना चाहिए। फिलहाल ईपीएफ को निकाल के गवर्नमेंट ने लीन बना दिया है। क्या बोलते हैं इसको? लिन, लेबर आइडेंटिफिकेशन नंबर, ऐसा बोलते हैं इसको। तो ये एक लिन नंबर आपको निकालना पड़ता है। ये तब निकलेगा जब आपके पास ईपीएफ या ईएसआईसी है। LIN number, LIN certificate download मार दो तो आपको ministry of labour and department में लेके जाएगा, या फिर श्रम सुविधा के वेबसाइट से भी निकाल सकते हो।
यहाँ पे जाके आपका क्या है, मान लो मेरे पास ईपीएफ है, ईपीएफ का नंबर है या ईएसआईसी का नंबर है, ईपीएफ का नंबर डाल दो, वेरिफिकेशन कर दो, सबमिट कर दो, आपको यहाँ पे आपका एलआईएन नंबर मिल जाएगा। वो मैंडेटरी है। जैसे कि प्रोडक्ट में भी आप फूड प्रोडक्ट बेचोगे तो फूड लाइसेंस जरूरी है, विदाउट फूड लाइसेंस नहीं बेच सकते। ऐसे बहुत सारी चीजों में कुछ चीजें मैंडेटरी है, पहले नहीं था, अभी अभी कर दिया। जैसे मैन पावर में सिक्योरिटी सप्लाई करोगे तो पसारा लाइसेंस लगता है। सर्विसेज में ही फूड का प्रोडक्ट सप्लाई करोगे, जैसे कैटरिंग वगैरह का बिजनेस करोगे तो वहां पे भी फूड लाइसेंस मैंडेटरी है। तो डिपेंड अपॉन सर्विसेज, उसमें वो चीजें मैंडेटरी होगा। बहुत सारे ऐसे सर्विसेज है जिसमें कुछ नहीं लगता, जैसे एएमसी वगैरह में कोई डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट नहीं है, आप विदाउट एनी डॉक्यूमेंट्स सर्विसेज में काम कर सकते हो। ये सब चीज पता चल जाएगा आपको एसएलए में और सर्विस डिटेल्स। यदि आप इसको थोड़ा पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा इसके लिए क्या चीजें हैं और क्या नहीं। और इसके यूजर मैनुअल्स है जो आप देख के भी पता कर सकते हो किस तरीके से हमारा क्या काम करता है, किस तरीके से लिस्टिंग करना है। इसके बारे में थोड़ा पुराना है ये चीजें, पर आपको इससे एक आइडिया आ जाएगा, मतलब आपको हेल्प मिल जाएगा, कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो बाद में हम तो इसको बताएंगे ही आपको आगे का डिटेल्स। और यहाँ पे ये भी पता चलता है टोटल अभी फिलहाल कितने लोग इस कैटेगरी में रजिस्टर्ड है। तो कितने लोग रजिस्टर्ड है, तेईस हजार सिक्स सेवेंटी एट सर्विस प्रोवाइडर इस कैटेगरी में GeM पे रजिस्टर्ड है, जो कुछ भी नहीं है, बहुत कम है, सिर्फ तेईस हजार। इससे ज्यादा तो Buyer अवेलेबल है हमारे पास, इसका दस डबल Buyer है, कम से कम नहीं तो बोलेंगे तो पांच दस लाख Buyer है और उसको सिर्फ तेईस हजार Seller सप्लाई कर रहे हैं, मतलब कुछ भी नहीं कर रहे, तो बहुत कम। आगे अभी कंपटीशन बहुत कम है, आगे इसका कंपटीशन बहुत बढ़ेगा। चलो, तो ये है सर्विसेज। बोलिए, और किसी को प्रोडक्ट और सर्विसेज के रिगार्डिंग, कैटलॉग के रिगार्डिंग कुछ डाउट्स है तो बताओ। चलिए, तो एक बेसिक थोड़ा हम लोगों ने GeM को समझा। अभी आगे आगे कोर्स थोड़ा एडवांस होता जाएगा, तो अभी ज़्यादा हम बोलेंगे तो जो लोग बेसिक है उनको समझने में दिक्कत हो जाएगा, इसलिए हम थोड़ा खाली GeM को अभी फिलहाल इतना ही समझा के मैं छोड़ता हूँ। अभी आपको यदि Buyer या Seller के रिगार्डिंग या फिर आपको इससे पहले कभी भी कोई भी डाउट्स हुआ है तो आप उसके बारे में कोई डाउट क्लियर करना चाहते हैं तो आप मेरे से पूछ सकते हैं, कोई भी कुछ GeM के रूल्स के बारे में या कोई भी कोई प्रॉब्लम आया है, कोई दिक्कत आया तो आप मेरे से वो क्वेरी पूछ सकते हैं।
अनम्यूट कीजिए आप पूछ। हाँ बोलिए।
मैं हेलो
करण, हाँ बोलिए करण सर।
हेलो सर मेरा एक डाउट है कि जब मैंने अभी अपना GeM पे इस पे Registration करवा दिया है, मगर जब जहाँ से Registration करवाया वो बंदा बोलता है कि आपका जो कंपनी का या जो आपका सर्विस प्रोवाइडर जो कंपनी जो है उसका आ, पहले जो टैक्स एक साल का भरना होगा, उसके बाद ही दूसरा प्रोसेस होगा, आगे का प्रोसेस।
हाँ। हाँ।
तो अभी 90 परसेंट मेरा इस पे हो गया है, टेन परसेंट बोला कि जब तक ये जिसका आईटीआर नहीं भरा जाएगा तब तक होगा नहीं, ऐसा भी है कि विदाउट आईटीआर मैं अभी आगे काम नहीं कर सकता इस पे GeM पे?
टैक्स भरना पड़ेगा मतलब? नहीं, आईटीआर का नॉर्म्स क्या है? यदि यस यस मैं बताता हूँ। ये आपका डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन डिसाइड करता है। यदि आपकी कंपनी चालू होने का डेट क्या डाला है, कंपनी चालू होने के डेट से दो साल तक, यदि मैंने कंपनी का डेट आज डाल रहा हूँ, डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन आज से मैं कंपनी चालू कर रहा हूँ, तो दो साल तक विदाउट आईटीआर में सब कुछ काम कर पाऊँगा।
ओके
दो साल के बाद भी यदि मैंने आईटीआर अपडेट नहीं किया तो भी मैं काम कर पाऊँगा, बट क्या काम कर पाऊँगा?
ओके, मैंने
सिर्फ डायरेक्ट ऑर्डर ले पाऊँगा, मैं टेंडर में पार्टिसिपेट नहीं कर पाऊँगा आफ्टर टू इयर्स।
बीट बीट नहीं कर सकता। ओके, नहीं मैं नवंबर का है मेरा twenty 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 two का
ठीक है, ट्वेंटी टू का, तो फिर आप दो साल तक विदाउट आईटीआर विदाउट सब कुछ काम कर पाओगे, दो साल तक।
मेरा पोर्टफोलियो। चलो ओके, उसके बारे में बाद में करता हूँ, है ना, कैसे पोर्टफोलियो इसको अपडेट करना है तो।
हाँ ठीक। हाँ, Kaniz Fatima,
Uh, yes, sir.
Fatima मैम बोलिए।
Uh, so what is your authorization? How to make uh, authorization?
Authorization madam जैसे कि लाइक डिस्ट्रीब्यूटर, अभी आपको आ, समझ लो मुझे आपको कुछ भी ओपन करना है, चलो वो आपको एक बाइक का शोरूम खोलना है, तो क्या करोगे?
Hmm.
होंडा कंपनी का बाइक का शोरूम खोलना है तो आप क्या करोगे?
Paperwork, sir.
एक्स वाई जेड पेपर, मतलब आप होंडा कंपनी से किसी भी तरीके से आप एक डिस्ट्रीब्यूटर के लिए अप्लाई करोगे, है ना? वो आपको एक ऑथराइजेशन सर्टिफिकेट देगा कि आप, मेरा परमिशन है, आप यहाँ पे अपना आप शॉप खोल सकते हो, है ना?
Yes, sir. Hmm. Hmm.
चाहे वो सर्टिफिकेट के थ्रू से दे, मेल के थ्रू से दे, कैसे भी दे, है ना?
Okay. Okay.
मतलब आप एक ऑथराइज डिस्ट्रीब्यूटर पार्टनर बन जाओगे। जब वो आप पार्टनर बन जाओगे तो आप उसका काम कर पाओगे।
Hmm.
सेम यहाँ पर भी GeM में आप चाहो तो पेपर में ले लो या कैसे भी ले लो, मेल में ले लो, तो आपको एक नंबर मिलेगा, वो नंबर GeM पे डालना है। जैसे आपको नंबर मिलेगा वो GeM पे डालोगे, आपका काम होता रहेगा।
Hmm.
Okay sir.
उसके लिए नंबर आप कैसे भी ले सकते हो। आप किसी, ज़रूरी नहीं कि मुझे डायरेक्ट कंपनी के पास ही जाना है, अब मैं डिस्ट्रीब्यूटर ऐसे भी ले सकता हूँ। मान लीजिए पुणे में मेरा डिस्ट्रीब्यूटर है, मैं बड़ा डिस्ट्रीब्यूटर हूँ पुणे का, तो आप मेरा ही चीजें अपने आप, आप तालुका लेवल पे काम करते हो, तो आप अपने मेरा ही चीज मेरे से लेके तालुका में बेचना चाहते हो, तो आप मेरे से भी डिस्ट्रीब्यूटरशिप लेके वहाँ पे दुकान खोल सकते हो ना।
Yes sir.
तो मेरे से भी आप यदि ले लेंगे तो भी चलेगा, मतलब आप कोई डिस्ट्रीब्यूटर से भी नंबर ले सकते हो या डायरेक्ट ओईएम से ले सकते हो, कैसे भी आपको एक ऑथराइजेशन नंबर लगेगा जो ओईएम को पता होना चाहिए। यदि वो डिस्ट्रीब्यूटर यदि वो नंबर इशू कर रहा है तो भी वो नंबर ओईएम के पास होना चाहिए, तो फिर आपका काम बन जाएगा।
Okay sir.
ठीक है, नेक्स्ट और किसी को?
एंड सर ऑथराइजेशन लेटर जो है वो हम लोग खुद से बना सकते हैं क्या?
हाँ बना सकते हो, लेटर में तो बना सकते हो, पर वो बिड के लिए काम आ जाएगा।
हम्म।
मैं आगे आगे मैडम बताऊँगा। अभी देखो ये सब चीजें थोड़ा अलग टॉपिक्स में हो गया, मतलब लॉजिक क्या बोलूँगा, करना है, देखो ऑर्डर लेना है तो लेना ही है, उसके लिए क्या कर सकते हैं तो हम लोग उसके बारे में बात करेंगे, है ना।
ओके। ओके। ठीक है।
आज थोड़ा सा हम लोग कैसा है, अभी हम लोगों ने वो पॉइंट उठाना चालू कर दिया ना, तो जो लोग अभी तक GeM पे काम नहीं कर रहे ना, वो लोग मेरा लेक्चर छोड़ के भाग जाएँगे। तो इसके वजह से थोड़ा सा वेट कीजिए, मैं ऐसा नहीं बिल्कुल नहीं बताऊँगा। मैं GeM पे मैं आपको बताया हूँ क्या चल रहा है वो भी बताऊँगा और क्या करना है वो भी बताऊँगा। तो एकदम आप don't worry, थोड़ा थोड़ा करके हम लोग करेंगे, नहीं तो नए लोग परेशान हो जाएँगे।
Okay sir, okay. Thank you sir.
इसलिए थोड़ा नए लोगों के बारे में सोच के मैं थोड़ा सा वो चीजें इग्नोर कर रहा हूँ। बोलिए नेक्स्ट क्वेरी, नेक्स्ट और किसी को कुछ पूछना है GeM के बारे में? मुझे लगता है मैक्सिमम लोग बिल्कुल नहीं ही है। सर कॉजन मनी थोड़ा एक्सप्लेन कीजिए ना। कॉजन मनी एक डिपॉजिट अमाउंट है, मिनिमम पांच हजार, दस हजार और बीस हजार, ऐसे तीन तरह का डिपॉजिट, डिपेंड अपॉन आपका टर्नओवर, उसके हिसाब से आपको एक डिपॉजिट जमा करना पड़ता है। ये डिपॉजिट में एग्जम्पशन है, किसको किसको, ओमेनिया को और स्टार्टअप इंडिया में Registration वाले, बाकी सबको भरना ही पड़ेगा। ये रिफंडेबल है, जिस दिन आप अकाउंट क्लोज करोगे उस दिन वो पैसा आपको रिफंड कर देगा, क्योंकि डिपॉजिट है, डिपॉजिट हमेशा रिफंडेबल होता है। यही कॉजन मनी है। जब तक कॉजन मनी भरोगे नहीं तब तक आपका अकाउंट में कुछ भी काम नहीं कर पाओ। विदाउट कॉजन मनी आप GeM पे काम नहीं कर पाओगे, सिर्फ अपना प्रोफाइल बना पाओगे, उसको अपडेट कर पाओगे, ना कोई प्रोडक्ट लिस्टिंग कर पाओगे, ना कोई टेंडर में पार्टिसिपेट कर पाओगे, ना कभी आपको ऑर्डर मिलेगा, ना कुछ भी होगा, सिर्फ आपका आईडी बन के रहेगा, इतना ही।
बोलिए नेक्स्ट और पूछना है किसी को? चलिए तो फिर हमारा फटाफट मैं आपको वेबसाइट बता देता हूँ थोड़ा।
सर सॉरी सर सॉरी मेरे को एक क्वेश्चन है।
यस हाँ बोलिए ना
अभी अगर मेरे को अ, अगर खाली कॉम्पिटिटर देखना है so can I just search company के नाम से कि प्रोडक्ट पहले देखने का फिर उसमें कंपनी देखने का?
मतलब मैडम आपको कैसा कंप्यूटर देखना है वो बताइए पहले मुझे।
अ, मतलब सोचो स्टील में पाइप्स ट्यूब्स है तो फिर मेरे को खाली देखना है किस किस का लिस्टिंग है।
हाँ।
सो, मेरे को प्रोडक्ट डाल
कौन कौन सा ब्रांड का लिस्टिंग है ये पता चलेगा मैडम।
ब्रांड का लिस्टिंग ओके बट नाम डाल सकते हैं।
हाँ पर आपको नहीं मैडम आपके कौन कौन से कंपनी लिस्टेड है वो नहीं पता चलेगा। मतलब कौन बेच रहा है रीसेलर का डिटेल्स नहीं पता चलेगा, सिर्फ ब्रांड पता चलेगा।
ओके
हाँ यदि कोई टेंडर निकला है और टेंडर आपने भरा है या नहीं भरा है उसके रिगार्डिंग उसके बारे में आपको पता करना है जो किसने किसने पार्टिसिपेट किया था उस टेंडर में, क्या रेट कोट किया था, वो पॉसिबल है। देखो मैडम इसमें क्या होता है कुछ प्राइवेसी चीजें मेंशन मतलब मेंटेन करते हैं जहाँ पे सेलर का इंफॉर्मेशन प्रोवाइड नहीं करता। जी क्लियर है मैडम, कोई डाउट्स है? और हेलो मैडम क्लियर है?
yeah sir I got it.
अगर मुझे गवर्नमेंट कंपनी के कुछ परचेज करना है, जैसे कि स्क्रैप परचेज कैसे करेंगे? परचेज करने के लिए वो अलग है, उसको बोलते हैं फॉरवर्ड ऑप्शन। ये फॉरवर्ड ऑप्शन है, यहाँ पे आर ए है और लॉगिन है, ये फॉरवर्ड ऑप्शन में आपको करना पड़ेगा और फॉरवर्ड ऑप्शन से आप ले सकते हो, एफ ए बोलते हैं इसको। वहाँ से आपको बोली लगता है ऑनलाइन, और ऑनलाइन बोली में जो बेस्ट बोली लगाएगा, सो सबसे ज्यादा बोली लगाएगा, वो वहाँ से खरीद सकते हैं, फॉरवर्ड ऑप्शन में। चलिए तो मैं कुछ सपोर्ट्स के लिए आपको बाकी का डिटेल्स बता देता हूँ। जैसे कि मेरी वेबसाइट है tender solution dot co dot in. आपको आगे कभी भी डाउट होगा तो यहाँ पे मेरे पूरे टीम के नंबर दिए हुए हैं। हो सकता है कि कोई मेरा टीम का मेंबर बिजी रहे और आपको कभी अर्जेंट आ जाए तो आप उनसे एक छोड़ के दूसरे से कांटेक्ट कर सकते हो। जैसे ये जो नंबर है ये मेरा है, मेरा नाम आदित्य पंडित है और ये मेरा नंबर है। यहाँ से आप अपना Bhagat TECHNO का ऐप डाउनलोड कर सकते हो, ये प्ले स्टोर के लिए जस्ट यहाँ क्लिक करो एंड Bhagat TECHNO का ऐप डाउनलोड करो, जहाँ पे आपको सभी वीडियो का एक्सेस मिलेगा और आपको पूरा डिटेल्स वहाँ पे जैसे डे बाय डे लेक्चर होगा उसका पूरा डिटेल्स मिलेगा। तो ये है आपको जो जब हमारा लेक्चर खत्म हो जाएगा उसके एक दो दिन के बाद आपको अपने ग्रुप में फॉर्म मिलेगा, वो फॉर्म भरने के बाद आपको GeM का सर्टिफिकेट, जो हमारा पार्टिसिपेट का आप सर्टिफिकेशन सर्टिफिकेट होगा वो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। ये डाउनलोड तब तक कर सकते हो जब तक हमारा नेक्स्ट लेक्चर चालू नहीं होगा। नेक्स्ट लेक्चर जैसे ही चालू होगा वैसे ही आपका यहाँ से वो सर्टिफिकेट निकल जाएगा और नए बैच का सर्टिफिकेट आ जाएगा, तब तक आप डाउनलोड कर सकते हो। तो ये है नेक्स्ट। और वेबसाइट में आपको नीचे कॉन्टैक्ट डिटेल्स मिलेगा, मैं दिखा देता हूँ।
जहाँ से आपको कुछ प्रॉब्लम रहा तो आप हमें कांटेक्ट वगैरह कर सकते हैं। मेरा नंबर तो आपको बताया, दूसरा नीचे आपको बाकी मेरे पूरे टीम मेंबर का मिल जाएगा। जैसे कि ये दत्ता सर है, इनका ये नंबर है, वैशाली मैडम है, इनका ये है, जया मैडम का है, वैशाली मैडम है। तो ये हमारे टीम मेंबर है कुछ, जिनको आपको सपोर्ट के लिए आपको मिलेगा। आप वो आप उन्हें कांटेक्ट कर सकते हो। जो भी टीम हमारे मेंबर खाली होंगे आप उनसे किसी, ऐसा ज़रूरी नहीं कि आपकी बात किससे हो रही है, आप उसके रिगार्डिंग आप किसी से भी बात कर सकते हो, वो आपको हेल्प करेंगे। और मुझे थोड़ा सा कांटेक्ट पहले करने से इग्नोर करो, मुझे डायरेक्ट अब कुछ रहा तो ये नंबर मेरा व्हाट्सएप पे भी चालू है, तो आप पहले मुझे व्हाट्सएप कर दो। कुछ लगा तो मैं खुद भी कांटेक्ट आपको कर लेता हूँ, मेजर कुछ रहा तो। मेजर तो मैक्सिमम चीजें तो व्हाट्सएप के ग्रुप में जो है उससे सॉल्व हो जाता है, फिर भी रहा मुझसे रहा तो आप मुझे पहले व्हाट्सएप कर दो और फिर कांटेक्ट करो, ताकि आपकी चीजें मैं समझ पाऊँ और आपका प्रॉब्लम जल्दी से जल्दी सॉर्ट आउट कर पाऊँ। ठीक है, तो जिन लोगों ने Bhagat TECHNO APP इंस्टॉल कर लिया है उन लोगों को सर ऐड कर देंगे। मैं सिर्फ बैच का कोड वगैरह आप लोगों को बता देता हूँ और आपका बैच मैं यहाँ पे क्रिएट कर देता हूँ, ताकि आगे का लेक्चर का आपको वीडियो मिलता रहेगा। जैसे आपका बैच है अभी 222, तो मैं 220 का बैच, 222 का बैच क्रिएट कर देता हूँ। मार्च का कैसे हो गया, ये गलत हो गया नाम।